Hello friend, this is Alpana Singh and welcome to learn with Alpana. तो चलिए फ्रेंड देखिए आज हम आप सभी लोगों के लिए home science M A fourth semester का जो पार्ट है ह्यूमन डेवलपमेंट यानी कि मानव विकास, इसके फर्स्ट पेपर को लेकर के आए हैं, जिसका नाम है पर्सन विथ डिसेबिलिटी, जिसे हिंदी में बोला जाता है व्यक्ति में विकलांगता। ओके, तो आज हम लोग देखिए अपने जो फर्स्ट पेपर है, ठीक है, यानी कि फोर्थ सेमेस्टर का जो फर्स्ट पेपर है व्यक्ति में विकलांगता, या फिर आप इसको विकलांग व्यक्ति भी बोल सकते हैं, ठीक है, बट ये इसका जो मेन नाम है वो व्यक्ति में विकलांगता ही है। ओके, तो आज हम लोग देखिए जो महामैराथन क्लास हमारा पार्ट वन हुआ था, तो आज हम लोग अपने पार्ट टू को, ओहो यहाँ पर देखिए फिर से टाइपिंग वाले गलत कर दिए हैं, ठीक है, <laughs> पार्ट टू हुई गलत लिख दिए हैं, चलिए कोई बात नहीं है, यहाँ पर आप लोग समझिएगा पार्ट टू है ये। ओके, कौन सा पार्ट है? पार्ट टू है। तो इसमें देखिए आज के क्लास में हम लोग जो अपने क्वेश्चंस कवर करेंगे फ्रेंड्स, तो अपने हम लोग चार चैप्टर तक क्वेश्चंस कंप्लीट करेंगे, ठीक है। चार चैप्टर के जितने भी क्वेश्चंस बनेंगे उन चारों चैप्टर के हम लोग क्वेश्चंस कंप्लीट करेंगे। और देखिए थोड़ा सा तबीयत डाउन है, ठीक है, कल शाम से ही थोड़ा सा फीवर वगैरह आ रहा है और सर में तो काफ़ी दर्द बना हुआ है, लेकिन देखिए अब आप लोगों से जुड़े हुए हैं, ठीक है, तो आप लोगों का हेल्प करना मेरी भी जिम्मेदारी है। बस इतना ही ये है कि बस जल्दी से ठीक हो जाऊं ताकि आप लोगों का जो बाकी के क्लासेस है वो भी कंप्लीट मैं करा दूं, ठीक है। क्योंकि देखिए आज तो मेरा यानी कि पूरा दिन ही एकदम समझ लीजिए ख़राब ही गया है, पूरा दिन सारा दिन यानी कि मैं सोई ही रही, बाकी कोई कार्य नहीं हुआ है मेरा, जबकि मेरे पास बहुत कार्य करने को हैं, बहुत सारे क्लासेस हैं, ठीक है। तो देखिए काफ़ी क्लासेस आप लोगों की हो नहीं पा रही है, तो जो लोग पीडीएफ लेना चाहते हैं, ठीक है, वो लोग हमारे व्हाट्सएप पे जुड़ करके पीडीएफ ले सकते हैं, वो लोग मैसेज करेंगे जिन लोगों को पीडीएफ चाहिएगा। नंबर है आप लोगों का तिरसठ जीरो बासठ पचहत्तर छः सौ चौबीस, ठीक है, पचहत्तर छः सौ चौबीस। ये आप लोगों के पीडीएफ का वन मिनट, इसको मैं इस प्रकार से लिख देती हूँ, ठीक है, इस पर समझ में नहीं आ रहा होगा। देखिए नंबर है आप लोगों का तिरसठ जीरो बासठ पचहत्तर छः सौ चौबीस, ठीक है। ये आप लोगों का व्हाट्सएप नंबर है, जिन लोगों को पीडीएफ लेना है, ठीक है, वो लोग यहाँ पर हमें संपर्क कर सकते हैं व्हाट्सएप के माध्यम से। कोई भी कॉल वगैरह नहीं करेगा, केवल उनको मैसेज ही करना है व्हाट्सएप पर, ठीक है। जिन लोगों को पीडीएफ लेना है, और जिन लोगों को नहीं लेना है वो फालतू बकवास करने के लिए पीडीएफ के लिए मैसेज नहीं करेंगे, ठीक है। आप लोगों को कोई भी डाउट है वो लोग आप लोग टेलीग्राम ग्रुप चैनल में करेंगे मैसेज, ओके। और पीडीएफ लेना है तो आप लोग इस व्हाट्सएप नंबर पर हमें मैसेज करके पीडीएफ वहाँ से प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। और ज़्यादा प्राइजेस भी नहीं है, केवल नाइन्टी नाइन रुपीज़ है, और नाइन्टी नाइन रुपीज़ में मात्र आप लोगों को तीनों पेपर की पीडीएफ मिल रहे हैं, ठीक है। बुक के सारे क्वेश्चंस हैं और आप लोगों को श्योर सीरीज के जो क्वेश्चंस हैं उसके साथ में फ्री में दिए जा रहे हैं, ठीक है। बाकी लोगों को देखिए जितने लोग भी लिए हुए हैं उन सभी लोगों को फर्स्ट पेपर के सीरीज के क्वेश्चंस दे दिए गए हैं। और कल मैं नाइट तक सेकेंड पेपर का भी पीडीएफ उन लोगों को प्रोवाइड कर दूँगी और फ्री पीडीएफ जो श्योर सीरीज़ के क्वेश्चन है वो भी। देखिए होता क्या है कि श्योर सीरीज़ में काफ़ी जो ईयर वाले क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है, और कहीं कहीं ऐसे भी जो नॉर्मल वर्ड वही होते हैं, ठीक है, यानी कि जो नॉर्मल क्वेश्चंस भी होते हैं उसके भी जो ऑप्शन होते हैं वो वहाँ पर गलत दिए होते हैं, ठीक है। लेकिन जो बुक रहता है वो हमारा देखिए जो 99.9% का चांसेस होता है सही होने का बुक होता है, ठीक है। इसलिए हम लोग देखिए जो बुक से तैयारी करते हैं उन लोगों की जो यानी कि जो रिजल्ट होता है वो काफ़ी अच्छा बनता है। इसलिए मैंने एक यहाँ पर यानी कि ये डिस्कस किया खुद से कि क्यों ना आप सभी लोगों को पीडीएफ दे दिया जाए और पीडीएफ के माध्यम से आप लोग अच्छे से क्या है कि अपनी तैयारी कंप्लीट कर लेंगे। जैसे कि देखिए आप सभी लोगों का परसों ही एग्जाम है, ठीक है, तो आज हम लोग महामैराथन टू क्लास कर लेंगे अपना। इसके बाद देखिए कुछ क्वेश्चंस जो थोड़ा सा डाउटेड है, ठीक है, जैसे कि पर्सन विथ डिसेबिलिटी जो एक्ट है, ठीक है, एक आध दो जगह मैं आप लोगों को उन्नीस सौ पंचानवे ही बताई हूँ, ठीक है, लेकिन कहीं एक आध जगह गलत हो गया है, वो उन्नीस सौ छियानवे बोला गया है गलती से, ठीक है। तो वो आप लोगों का जो पर्सन विथ डिसेबिलिटी एक्ट है वो आप लोगों का उन्नीस सौ पंचानवे को ही मनाया जा, सॉरी स्थापना हुआ था उन्नीस सौ पंचानवे में, ठीक है। तो ये आप लोगों का यहाँ पर ये राइट रहेगा। तो यानी कि इस प्रकार से देखिए एक क्वेश्चन और था, क्वेश्चन अभी मुझे फिलहाल याद नहीं है, ठीक है, तो वो क्वेश्चन मैं आप लोगों को कल डिस्कस करा दूँ। कल मॉर्निंग में एक क्लास लास्ट आप लोगों के लिए रहेगा ही रहेगा, ठीक है। कैसे पेपर देना है, कब जाना है, कैसे क्या करना है, ताकि आप लोग कोई भी गलतियां ना करें। देखिए एक गलती पूरी आप लोगों को एक साल जो है वो पूरा बर्बाद कर देगी और पीछे कर देगी, ठीक है। तो इसके बारे में हम लोग अपना कल डिस्कस करेंगे। जो लोग अभी भी पीडीएफ लेना चाहते हैं वो लोग हमारे यानी कि हमारे व्हाट्सएप मैसेज पर सॉरी व्हाट्सएप पर मैसेज करके पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। काफ़ी लोगों ने किया है, काफ़ी लोगों ने लिया भी है पीडीएफ, और जो लोग लिए हैं मैं उनसे उम्मीद करूँगी कि वो लोग अच्छे नंबर लेकर के आएँ, क्योंकि उन लोगों को श्योर सीरीज एंड बुक के सारे क्वेश्चन प्रोवाइड करा दिया गया है पीडीएफ के माध्यम से, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले फ्रेंड्स हम लोग अपने क्लास की शुरुआत करेंगे महामैराथन क्लास टू की, ओके। तो इसके पहले ही आप सभी लोग चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। चैनल है आपका Learn with Alpana, ठीक है। और अपने सभी दोस्तों को आप सभी लोग व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टा और टेलीग्राम के जरिए शेयर करिए ताकि सभी लोगों को हेल्प मिल सके, ओके। और साथ ही साथ आप लोग बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि देखिए इसमें अभी आप लोगों को यानी कि तीन पेपर और देना है, ठीक है। तो जिसका नोटिफिकेशन हम चाहते हैं कि सबसे पहले आप सभी लोगों के पास जाओ और तुरंत आप लोग अपना पढ़ाई स्टार्ट करना यानी कि शुरू करना स्टार्ट कर दें, ठीक है, पढ़ाई करना, ओके। तो चलिए सबसे पहले हम लोग अपने क्वेश्चंस की तरफ चलेंगे और देखेंगे हमारा पहला क्वेश्चन क्या कहता है। तो सबसे पहला हमारा क्वेश्चन देखिए यहाँ पर है, स्वास्थ्य बाधित बालक से संबंधित है, ठीक है। क्वेश्चन है आपका कि स्वास्थ्य बाधित बालक सॉरी स्वास्थ्य बाधित बालकों का अर्थ होता है, ठीक है। तो देखिए जो स्वास्थ्य बाधित बालकों का अर्थ होता है वो क्या होता है। पहला ऑप्शन है आपका मानसिक रूप से बाधित, ठीक है, पहला ऑप्शन है मानसिक रूप से बाधित, सेकेंड ऑप्शन है आपका अपंग बालक, थर्ड ऑप्शन है आपका व्यवहारात्मक बारीकी बालक और फोर्थ ऑप्शन है अजीर्ण रोग से ग्रस्त बालक, ठीक है। तो आ, वन मिनट, इस क्वेश्चंस का आंसर देने से पहले हम आप लोगों से कुछ पूछना चाहते हैं। देखिए, कल का पूजा जी का मैसेज आया हुआ है, ठीक है, यानी कि कमेंट आया हुआ है कमेंट बॉक्स में कि मैम आपकी आवाज़ बहुत ही स्लो आती है, ठीक है। देखिए, आज की क्लास के लिए तो मैं नहीं कहूँगी क्योंकि देखिए वाकई आज थोड़ा सा तबीयत डाउन है, ठीक है, तो इस प्रकार से मैं थोड़ा सा धीरे बोल रही हूँ, लेकिन क्या बाकी के क्लास में आप सभी लोगों को लगता है कि मेरी आवाज़ जो है वो आप लोगों तक तो पहुँच नहीं पाती है, बहुत स्लो रहती है, ठीक है? तो इसके बारे में एक बार आप लोग कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा, ठीक है, कि किन लोगों को मेरी वॉइस से प्रॉब्लम है, यानी कि वॉइस मेरी जो है वो अच्छे से आप लोगों तक नहीं पहुँच पाती है। देखिए, कल मैंने एक क्लास लिया था, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास था आप लोगों के 2011 के जनगणना के अनुसार, ठीक है। पता नहीं, देखिए कुछ वीडियो में आ, या शायद आप लोगों के प्रॉब्लम आ गए थे, ठीक है, जिसकी वजह से मेरी वॉइस रिकॉर्ड नहीं हो पाई थी, ठीक है, और मुझे पता भी नहीं चला, मैं एक बार रीचेक भी उसको नहीं किया और मैं सारे यानी कि जो वीडियो था वो 21 मिनट का वीडियो था, मैंने उसको अपलोड कर दिया। बाद में जब कमेंट आता है, ठीक है, काफ़ी लोगों का, सुशीला जी हैं उनका कमेंट आता था, ठीक है, प्रियंका जी का लगभग कमेंट शायद आया हुआ था, ठीक है, और भी कई लोगों के कमेंट आए हुए थे, तो इसकी वजह से मैंने उस क्लास को डिलीट कर दिया, ठीक है। लेकिन देखिए अब वो क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो वो क्लास अब आप लोगों को रात में या कभी भी प्रोवाइड करा सकते हैं, ठीक है, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है विकलांग व्यक्तियों से संबंधित जो भी जनगणना के, यानी कि जो 2011 के जनगणना की बात कही गई थी उसमें, ठीक है। तो क्या आप सभी लोगों को मेरी आवाज़ स्लो लगती है तो आप लोग एक बार ज़रूर हमें कमेंट करके बता दीजिएगा, मैं उसमें सुधार करने की कोशिश करूँगी, ठीक है। और पूजा जी को देखिए अभी मैं एक साल से पूरे यूट्यूब पर लगी हुई हूँ, ठीक है, ये पहला कमेंट हमारे लिए आया हुआ है, ठीक है, कि मैम आपकी आवाज़ जो है वो बहुत ही स्लो होती है। तो मुझे पढ़ के थोड़ा सा अजीब लगा कि आज तक किसी ने कमेंट नहीं किया, ठीक है, लेकिन पूजा जी को मेरी आवाज़ सुनाई नहीं देती है। अब मैं बाकी बच्चों से जानना चाहूँगी कि वाकई मेरा आ, मेरी आवाज़ स्लो है या फिर वहीं हो सकता है श्रवण बाधित विकलांग हो गई हैं पूजा जी <laughs> या फिर उनको सुनाई नहीं दे रहा है, ठीक है। तो चलिए एक बार आप लोग फटाफट से हमें कमेंट करके ये बता दीजिए कि क्या आप सभी लोगों को मेरी वॉइस क्लियर आती है समझ में या फिर नहीं आती है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हमारा जो क्वेश्चन था कि स्वास्थ्य बाधित बालकों का क्या अर्थ होता है, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो देखिए जो स्वास्थ्य बाधित बालक होते हैं फ्रेंड्स, ठीक है, तो इनका क्या अर्थ होता है स्वास्थ्य बाधित बालक का? ये मानसिक रूप से बाधित होते हैं, ये अपंग होते हैं, या फिर व्यवहारात्मक बारीकी बालक होते हैं ये, या फिर ये अजीर्ण रोगों से ग्रस्त होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो ये स्वास्थ्य बाधित बालक होते हैं ये आपके अजीर्ण रोगों से ग्रस्त होते हैं। अजीर्ण रोगों का मतलब क्या होता है? जैसे कि देखिए जो इनकी स्वास्थ्य संबंधी जो गंभीर समस्याएँ होती हैं, ठीक है, वो अजीर्ण रोग से पीड़ित होने से स्वास्थ्य जो है वो अच्छा नहीं रहता है, ठीक है, बल्कि समस्याएँ जो होती हैं उत्पन्न हो जाती हैं। अजीर्ण रोग यानी कि कई रोगों से वो परेशान रहते हैं, ठीक है, काफ़ी लंबा रोग रहता है उनका, जो कि उनका स्वास्थ्य जो है वो बाधित हो जाता है, खराब हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो फोर्थ ऑप्शन होगा फ्रेंड्स, वहीं आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखेंगे अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि शारीरिक रूप से बाधितों के प्रकार हैं, ठीक है, यानी कि जो शारीरिक रूप से बाधितों के प्रकार होते हैं वो कौन-कौन से हैं। पहला ऑप्शन है आपका स्वास्थ्य बाधित, सेकंड ऑप्शन है आपका अस्थि बाधित और थर्ड ऑप्शन है आपका दोनों ही और फोर्थ ऑप्शन है आपका उपरोक्त में से कोई नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो आपसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं कि जो शारीरिक रूप से बाधित बालक होते हैं, ठीक है, इनके प्रकार हैं स्वास्थ्य बाधित, अस्थि बाधित, दोनों ही और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो सबसे पहले आप लोगों को मैं बता दूं कि जो जो शारीरिक रूप से बाधित बालकों के प्रकार होते हैं फ्रेंड्स, वो आपके स्वास्थ्य बाधित और अस्थि बाधित दोनों ही होते हैं, ठीक है। तो जो थर्ड ऑप्शन होगा वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखेंगे अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है कि स्वास्थ्य बाधित बालक अक्सर होते हैं, मानसिक मंदित होते हैं, संवेगात्मक विक्षिप्त होते हैं, बहुबाधित होते हैं या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं, ठीक है। तो देखिए जो स्वास्थ्य बाधित बाधित बालक होते हैं वो कैसे होते हैं, ठीक है, यानी कि जिनका स्वास्थ्य अच्छा नहीं होता है वो बालक कैसे होते हैं। तो देखिए जो स्वास्थ्य बाधित बालक होते हैं फ्रेंड्स, तो वो आपके बहुबाधित होते हैं, ठीक है, यानी कि जो स्वास्थ्य बाधित यानी कि बहुबाधित का क्या मतलब हो, यानी कि कई रोगों से वो पीड़ित होते हैं जिसकी वजह से जो उनका स्वास्थ्य वो बाधित हो जाता है, यानी कि खराब हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, उपरोक्त सॉरी बहुबाधित हो जाएगा, ठीक है, यानी कि स्वास्थ्य बाधित बालक अक्सर कैसे होते हैं, बहुबाधित होते हैं। तो थर्ड ऑप्शन जो होगा वही आपका यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि स्वास्थ्य बाधित बालक होते हैं। अब आपको बताना है कि स्वास्थ्य बाधित बालक कैसे होते हैं। पहली ऑप्शन है आपका, यानी कि पहला ऑप्शन है फर्स्ट, जिनकी स्वास्थ्य की स्थिति गंभीर हो। सेकेंड ऑप्शन है आपका संप्रेषण में गंभीरता हो। थर्ड ऑप्शन है आपका उच्च विकास प्रक्रिया तथा शिक्षा में समस्या। फोर्थ ऑप्शन है आपका उपर्युक्त सभी। तो देखिए जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं आपसे कि स्वास्थ्य बाधित बालक होते हैं वो कैसे होते हैं। सबसे पहला पॉइंट आपका दिया है जिनकी स्वास्थ्य स्वास्थ्य की स्थिति गंभीर हो, बिल्कुल सही बात है। यदि किसी व्यक्ति की स्वास्थ्य की स्थिति गंभीर हो गई है, ठीक है, ऐसा लग रहा है कि जो व्यक्ति है वो काफ़ी ज़्यादा स्वास्थ्य में उसके गिरावट आ गई है, ठीक है, तो ये सब आपके स्वास्थ्य बाधित बालकों के अंतर्गत आते हैं। संप्रेषण में गंभीरता यानी कि बोलने में उसको गंभीर रूप से समस्याएं हो रही हैं, ठीक है, वो काफ़ी शांत शांत रहता है, ठीक है, कम्युनिकेशन के दौरान। और थर्ड ऑप्शन है उच्च विकास प्रक्रिया तथा शिक्षा में समस्या, यानी कि जो बालक है स्वास्थ्य यानी कि ज़ाहिर सी बात है कि जब बच्चा देखिए स्वास्थ्य से पीड़ित होगा, ठीक है, उसका स्वास्थ्य अच्छा नहीं होगा तो ज़ाहिर सी बात है कि वो कई रोगों से पीड़ित होगा। तो जो उसका विकास प्रक्रिया होगा, ठीक है, उसमें भी समस्या आएगा, ठीक है, उसके एजुकेशन में भी समस्या आएगी, यानी कि जो भी वो शिक्षा ग्रहण करना चाहता है, ठीक है, या फिर कर रहा है उसको समझने में, ठीक है, स्वास्थ्य उसका अच्छा नहीं रहेगा। देखिए अभी फ़िलहाल मैं खुद की बात करूँगी, ठीक है, कि मेरी ही अभी फ़िलहाल देखिए स्वास्थ्य ठीक नहीं थी, मैं आप लोगों के लिए एक न्यू क्लास और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास देने वाली थी, बट मैं आ, इतना आज मैं समझ लीजिए इतना डाउन था तबीयत का, मैं पूरे दिन सोई रही, ठीक है, और यहीं तीन बजे के लगभग मैं उठी हूँ, तो मैं साढ़े तीन बजे से आप लोगों के लिए वीडियो बनाना स्टार्ट की हूँ, क्लास लेना, ठीक है। तो देखिए होता क्या है कि जब आपका स्वास्थ्य बाधित रहेगा, ठीक है, तो शिक्षा में आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, क्योंकि देखिए शिक्षा आप जब ग्रहण करते हैं तो आपको दिमाग लगता है, ठीक है, विकास आपका होता है। आपके यदि शरीर में कोई भी एक भी अंग आपका यानी कि अंग भंग हो गया है, ठीक है, तो वो जो विकास होता है वो अच्छी प्रकार से नहीं होता है। फॉर एग्जाम्पल यदि आप लोग कॉलेज डेली जाते हैं, ठीक है, आप लोगों को बुखार आया है, ठीक है, सर दर्द कर रहा है या फिर अनेक कोई भी समस्याएँ आ गई हैं, तो आप क्लास में बैठिए, टीचर कुछ भी समझाएगा आप लोगों को बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पर ऑनलाइन क्लासेस है, ठीक है, तो आप लोग अपने मर्जी के मालिक हैं। अगर आपका तबीयत डाउन है, ठीक है, मन किया तो आज की क्लास आप लोग आज नहीं लिए, ठीक है, हो सकता है दवा खा के सोए हैं, दो घंटा बाद जगे तो फिर पढ़ने का मन किया, थोड़ा सा तबीयत आप लोगों का अच्छा लगा तो आप तब पढ़ेंगे, ठीक है। लेकिन देखिए जैसे आपका तबीयत खराब रहता है वहाँ पर पढ़ाई में बिल्कुल मन ही नहीं लगता है, ठीक है, कुछ भी पढ़ेंगे वो दिमाग के सर के ऊपर जाएगा, आप लोगों को कुछ भी तैयार नहीं होगा। तो इससे बेहतर होता है कि जब आप लोग स्वस्थ रहें, ठीक है, अच्छे से रहें, तभी आप लोग एजुकेशन लीजिए, यानी कि शिक्षा ग्रहण कीजिए। तो इन सभी देखिए जो स्वास्थ्य बाधित बालक होते हैं, इन सभी प्रकार की उनको समस्याएँ आती रहती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपरोक्त तो सभी। देखिए बहुत ही ज़्यादा हम एक्सप्लेनेशन के साथ आप लोगों को आज की क्लास कराएँगे, ताकि आप सभी लोगों को इससे रिलेटेड कहीं से भी कुछ भी क्वेश्चन आए आप लोग तुरंत सही एकदम हंड्रेड परसेंट श्योर कर लीजिएगा, ठीक है। एक क्लास आप लोगों को दिया गया है आ, मेरा ईयर वाले क्वेश्चन, ठीक है, जिसमें आप लोगों को बीस बाईस क्वेश्चंस होंगे, वो भी एक बार जरूर देख लीजिएगा, उसमें सारे इंपॉर्टेंट ही क्वेश्चन है। देखिए उसमें से आप लोगों को कुछ ना कुछ क्वेश्चन जरूर फंसेंगे। और देखिए जो आप लोगों को हमने पीडीएफ प्रोवाइड कराया है, ठीक है, उसमें काफ़ी ज़्यादा ईयर वाले क्वेश्चन है, ठीक है। तो मैं आप सभी लोगों से कहूँगी कि जो आपके यूट्यूब पे भी नहीं हुआ वो भी क्वेश्चन आप लोगों को पीडीएफ में दिया गया है, ठीक है। तो मैं बार बार कह रही हूँ कि देखिए फोर्थ सेमेस्टर में आप लोगों के नंबर कम नहीं होने चाहिए, ठीक है, क्योंकि देखिए जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पेपर आते हैं इसमें जो है कि आप लोग बहुत अच्छा क्वेश्चंस का नंबर यानी कि मार्क्स उठा सकते हैं। होता क्या है, आप लोगों को पचहत्तर नंबर का देखिए पेपर होगा, ठीक है, जिसमें से यदि आप लोग पचहत्तर क्वेश्चन सही करते हैं तो सारे के सारे आप लोगों को पचहत्तर नंबर यहाँ पे मिल जाएँगे। लेकिन थ्योरेटिकल पेपर में ऐसा बिल्कुल नहीं होता, चाहे आप कुछ भी लिख दीजिए, ठीक है, ऐसा है ही नहीं कि आप लोगों को पचहत्तर में पचहत्तर मिलेगा। लेकिन वन लाइनर क्वेश्चन यानी कि जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होते हैं उसमें आप लोग यदि सही है तो आप लोगों को पचहत्तर में पचहत्तर क्वेश्चन के नंबर यानी कि सही सही मिल सकते हैं, ठीक है। इसलिए मैंने देखिए काफ़ी लोगों के पीडीएफ के लिए मैसेज आया हुआ था, ठीक है, तो इसलिए मैंने ये निर्णय लिया कि क्यों ना आप सभी लोगों के लिए पीडीएफ का कुछ व्यवस्था किया जाए, ताकि आप सभी लोगों को समस्या का जो आपका समस्या है, ठीक है, उसका समाधान किया जा सके। और उसमें देखिए ट्वेंटी वन चैप्टर हैं, ठीक है, फ़र्स्ट पेपर में वो सारे चैप्टर उसमें कंप्लीट है उस पीडीएफ में, ठीक है। तो मैं आप लोगों से कहना चाहूँगी कि जो लोग नहीं लिए हैं वो लोग भी ले लीजिए, ताकि आप लोगों को फ़र्स्ट पेपर की कोई भी समस्या ना। देखिए अभी कल तक का टाइम है, यदि आप लोग आज भी पीडीएफ प्रोवाइड कर लेते हैं तो कल पूरे दिन आप लोग उसको चाहिए तो रिवीजन कर लीजिए। उसमें आप लोगों को लगभग साढ़े तीन सौ से चार सौ के लगभग क्वेश्चंस दिए गए हैं MCQ टाइप, जिसमें से आप लोगों के देखिए एट्टी परसेंट से नाइन्टी परसेंट क्वेश्चंस फंसने के चांसेस बन रहे हैं, ठीक है। जो आप लोगों के पीडीएफ प्रोवाइड कराएगा सारे आप लोगों को पूर्णतया सिलेबस पर आधारित है और आप लोगों के बुक से रिलेटेड सारे क्वेश्चन है, एक भी क्वेश्चन उसमें मैंने बाहरी ऐड नहीं किया है, ठीक है। और साथ ही साथ आप लोगों को सीरीज के भी क्वेश्चंस दिए हैं, एक दो बार आप लोग सीरीज का भी थोड़ा सा नॉलेज ले लीजिएगा, यानी कि पढ़ लीजिएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चंस की तरफ चलेंगे और देखेंगे अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि स्वास्थ्य बाधित बालकों की विशेषताएँ हैं। अब आपको बताना है कि जो स्वास्थ्य बाधित बालक है उनकी कौन-कौन सी विशेषताएँ हैं। पहला ऑप्शन है बालक शारीरिक रूप से कमजोर होते हैं, बिल्कुल सही बात है। यदि आपका स्वास्थ्य खराब हो जाएगा तो आप तो शारीरिक रूप से कमजोर हो ही जाओगे, ठीक है, वीकनेस महसूस होने लगता है, ठीक है। सेकेंड ऑप्शन है कि शारीरिक तथा मानसिक कार्यों से इन्हें थकान अधिक होता है, बिल्कुल सही बात है। यदि आपका स्वास्थ्य बाधित है, आपका स्वास्थ्य अच्छा नहीं है, तो कोई भी आप फिजिकली काम कर रहे हैं या फिर आप मेंटली कार्य कर रहे हैं, ठीक है, दोनों से ही आपको थकान होता रहेगा। फिजिकली का फिजिकली कार्य यानी कि जो शारीरिक कार्य होता है, कहीं भी आप बाहर जा रहे हैं, ठीक है, घर के काम काज कर रहे हैं, ठीक है, यदि आपने कोई कुछ ज्वाइन किया है बच्चों को पढ़ाना, ठीक है, टीचिंग के लाइन में कुछ भी है, ठीक है, आप कहीं जा रहे हैं वहाँ पर आप लोग शारीरिक कार्य कर रहे हैं, अगर बच्चों को पढ़ा रहे हैं तो वहाँ पर आपका शारीरिक और मानसिक दोनों ही कार्य हो जाएगा, तो इनसे आपको थकान महसूस होगी, ठीक है। थर्ड ऑप्शन है माता पिता की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, बिल्कुल सही बात है। यदि आप स्वास्थ्य से गिर गए हैं, ठीक है, यानी आपका स्वास्थ्य अच्छा नहीं है, तो सबसे ज़्यादा जो अच्छी भूमिका होती है वो आपके माता पिता की होती है और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट भूमिका होती है आपके माता पिता की, ठीक है, एक बच्चे के जीवन में, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका राइट ऑप्शन होगा कि स्वास्थ्य बाधित बालकों की विशेषताएं हैं, तो आपका ये तीनों ही स्वास्थ्य बाधित बालकों की विशेषताएं हैं, तो यहाँ पर जो आपका फोर्थ ऑप्शन होगा वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपरोक्त सभी। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखेंगे अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि स्वास्थ्य बाधित बालकों की समस्याओं को किन किन वर्गों में विभाजित किया गया है, ठीक है, यानी कि इनका जो क्लासिफिकेशन किया गया है, वर्गीकरण किया गया है, ठीक है। तो जो स्वास्थ्य बाधित बालक है इनका आ, इनकी समस्याओं को, ठीक है, स्वास्थ्य बाधित बालकों का नहीं बल्कि जो स्वास्थ्य बाधित बालक है इनकी समस्याओं को किन किन वर्गों में विभाजित किया गया है। सबसे पहला आपका पॉइंट इसमें आता है आपका सामान्य स्वास्थ्य समस्याओं वाले बालक, ठीक है, और सेकंड आपका आता है गंभीर स्वास्थ्य समस्याओं वाले बालक, थर्ड पॉइंट है आपका दोनों, और फोर्थ आपका कोई नहीं। तो सबसे पहले देखिए इसके बारे में हम लोग ज़्यादा यानी कि अच्छे से डिस्कस करके पढ़ेंगे कि जो स्वास्थ्य बाधित बालकों की समस्याएं होती हैं उसको दो वर्गों में बांटा गया है। सबसे पहला आपका होता है सामान्य स्वास्थ्य समस्याओं वाले बालक, ठीक है, यानी कि जो मिड जो आपके मिड हेल्थ प्रॉब्लम चिल्ड्रन होते हैं, ठीक है। इसमें देखिए होता क्या है कि जो इस समूह के बालक होते हैं वो शिक्षा ग्रहण करने के योग्य होते हैं, ठीक है। यानी कि जब आपको आ, कोई सामान्य स्वास्थ्य समस्याओं वाले बालक होते हैं, यानी कि सामान्य सी कोई भी बीमारी हो गई है, ठीक है, मान लीजिए जुकाम है, खांसी आ रहा है, ठीक है, ये सब सामान्य में आती है। बहुत ज़्यादा जब आप लोगों को खांसी आने लगी, कुकुर खांसी जिसको बोलते हैं, ठीक है, काली खांसी, तब आपको गंभीर स्वास्थ्य समस्या हो जाएगी। लेकिन हल्की हल्की खांसी आ रही है, जुकाम है, ठीक है, हल्का फुल्का फीवर है, बहुत ज़्यादा नहीं है, तो वहाँ पर आप लोगों को समस्या थोड़ा सा ज़्यादा होती है। अगर यहाँ पर हल्की समस्याएँ हैं, ठीक है, तो आप लोग शिक्षा तो ग्रहण करने के योग्य होते हैं, ठीक है। और जो इन बालकों की स्वास्थ्य की समस्याएँ होती हैं वो आपकी अधिगम प्रक्रिया में बाधक नहीं होती हैं। बिल्कुल सही बात है, कोई भी चीज़ आप अधिगम कर रहे हैं, सीख रहे हैं क्लास में, तो वहाँ पर बाधक बाधित नहीं होती है। लेकिन देखिए जो आवश्यक सुविधाएँ होती हैं, ठीक है, और जो सावधानी होती है उसको रखने होता है, यानी कि जो भी आपकी मोस्ट इंपॉर्टेंट आवश्यकताएँ हो गई हैं आपके स्वास्थ्य से संबंधित, ठीक है, जो सुविधाएँ हैं वो आप लोग रखिए। और जो इनका डॉक्टरी परीक्षण होता है वो आपको समय समय पर करता रहना चाहिए, तभी ये सामान्य स्वास्थ्य वाले बालक कहे जाएँगे, ठीक है। सेकेंड पॉइंट आपका होता है गंभीर स्वास्थ्य वाले बालक, ठीक है। गंभीर स्वास्थ्य वाले बालक में क्या होता है कि देखिए जो इस समूह के बालक होते हैं, यानी कि जो गंभीर स्वास्थ्य वाले बालक होते हैं, ठीक है, इनकी जो समस्याएँ होती है वो आपके अजीर्ण रोगों के कारण होती है, ठीक है, जो देखिए शिक्षा ग्रहण में बाधक हो जाती है, ठीक है, और इनके लिए शिक्षा जो होती है उसकी योजना बनाना पड़ता है, ठीक है, यानी कि बनानी पड़ती है कि अजीर्ण रोग वाले व्यक्तियों को, यानी कि बालकों को शिक्षा किस प्रकार से दिया जाए। ऐसे बालकों को देखिए आप निरंतर अस्पतालों में रहना होता है, ठीक है, और डॉक्टरों की देख रेख में ये रहते हैं, ठीक है, और अशैक्षिक क्रियाओं में भाग ले सकते हैं, यानी कि जिसमें शिक्षा से संबंधित कोई बात नहीं की जाती है, अशैक्षिक क्रिया, ठीक है, उसमें तो ये अपना यानी कि भाग ले सकते हैं, लेकिन शैक्षिक क्रियाओं वाले में ये भाग जल्दी नहीं लेते हैं, ठीक है। और ये बालक जल्दी ही थकान का अनुभव करने लगते हैं, इसलिए इनकी जो अधिगम प्रक्रिया होती है उसमें प्रत्येक पंद्रह बीस मिनट के बाद इन्हें आराम दिया जाता है, ठीक है। तो ये दोनों ही आपके स्वास्थ्य बाधित बालकों की समस्याओं को वर्गों में विभाजित किया गया है। पहला आपका सामान्य स्वास्थ्य समस्याओं वाले बालक होते हैं, सेकेंड आपका गंभीर स्वास्थ्य समस्याओं वाले बालक होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपका राइट ऑप्शन जो होगा ऑप्शन नंबर थर्ड ही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखें अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। अगला क्वेश्चन है आपका, देखिए यहाँ पर है कि स्वास्थ्य बाधित बालकों को किस प्रकार से वर्गीकृत किया जा सकता है, यानी कि जो स्वास्थ्य बाधित बालक होते हैं, ठीक है, उनको किस प्रकार से वर्गीकृत किया जा सकता है। पहला ऑप्शन है आपका मिर्गी रोग, मिर्गी रोग से ग्रस्त बालक, सेकेंड ऑप्शन है आपका मधुमेह रोग से ग्रस्त बालक, थर्ड ऑप्शन है आपका दमा या श्वास रोग से ग्रस्त बालक, फोर्थ ऑप्शन है आपका गठिया या जोड़ों के रोगों से ग्रस्त बालक, फिफ्थ आंसर है आपका खून की कमी से स्वास्थ्य सेवाएं, सेवाएं समस्याएं, ठीक है, और लास्ट आपके सिक्स ऑप्शन दिए हैं उपर्युक्त सभी। तो देखिए इन सभी यानी कि जो पांच पॉइंट दिए गए हैं स्वास्थ्य बाधित बालकों को, इन पांचों प्रकार से आप वर्गीकृत यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। चलिए तो थोड़ा-थोड़ा इसके बारे में हम लोग समझते हुए चलेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला तो आपको देखिए जो दिया गया है स्वास्थ्य बाधित बालकों को किस प्रकार से वर्गीकृत किया जाता है, यानी कि देखिए जो मिर्गी रोग से ग्रस्त बालक होते हैं, देखिए, हम आप लोगों को मिर्गी रोग से ग्रस्त बालक कई बार, यानी कि कई बार बता दिए हैं कि ये जो मिर्गी रोग से ग्रस्त बालक होते हैं फ्रेंड्स, ये आपका एक यानी कि विशिष्ट प्रकार के स्वास्थ्य की समस्या होती है, ठीक है, जिसे जो बालक है वो सामान्य रूप से ग्रस्त रहते हैं। और इसका जो प्रमुख लक्षण होता है ये ये होता है कि जो बच्चे होते हैं उनके बार बार दौरे पड़ते हैं, ठीक है, और कभी कभी दौरे के साथ बच्चा चिल्लाता भी है, ठीक है, और दौरे के बाद वह मूर्छित हो जाता है और जो उसके हाथ पैर होते हैं वो नहीं हिलता है, ठीक है। लेकिन कभी-कभी देखिए होता क्या है इसमें कि जो शरीर के अंग होते हैं, ठीक है, इसको रगड़ता है, जो आपके शरीर का अंग होता है वो आपस में रगड़ते हैं और अपने कपड़ों को उतारने का भी वो प्रयास करते हैं। और ये रोग जो होता है फ्रेंड्स वो आपके नाड़ी संस्थान या फिर मस्तिष्क के, मस्तिष्क से आपके संबंधित होता है, ठीक है। तो ये आपके मिर्गी रोग से ग्रस्त बालक हो गए। सेकेंड आपका आता है मधुमेह रोग से ग्रस्त बालक। इसमें क्या होता है, देखिए जो मधुमेह, इसके बारे में देखिए हम आप लोगों को सेकेंड पेपर के क्लास में करा चुके हैं, ठीक है। वहाँ पर यदि आप लोग सेकेंड पेपर का क्लास एक देखेंगे, मैंने दोनों रोग के ही बारे में बताया है, ठीक है, मधुमेह और श्वसनी दमा के बारे में। देखिए जो मधुमेह रोग से ग्रस्त बालक होते हैं उसमें मधुमेह रोग से ग्रस्त जो बालक होते हैं उनको अधिक प्यास लगती है, ठीक है, अधिक भूख लगती है, बार बार उनको वॉशरूम जाना पड़ता है यानी कि पेशाब लगता है, ठीक है। उनका जो भार होता है वो बदलता रहता है, कमज़ोर होते रहते हैं वो, ठीक है। और देखिए इनका जो शरीर होता है यदि उस पर घाव या चोट लगती है तो वो जल्दी ठीक नहीं होता है, ठीक है। इनकी टांगों की जो पिंडलियाँ होती हैं वो उसमें अक्सर दर्द रहता है, यानी कि जो मधुमेह रोग होता है यदि उनके शरीर पर कोई भी यानी कि किसी भी प्रकार का घाव चोट लग जाता है तो वो जल्दी ठीक नहीं होता है मधुमेह रोग वाले में, ठीक है। और इनके क्या क्या लक्षण होते हैं ये भी मैंने बता दिया, अधिक प्यास लगती है, अधिक भूख लगती है, बार बार प्यास जाते हैं, ठीक है, भार बदलता रहता है और वो वीकनेस महसूस करते हैं यानी कि कमजोर हो जाते हैं। तीसरा पॉइंट है आपका दमा या श्वास रोग से ग्रस्त बालक। देखिए जो अस्थमा होता है यानी कि जो दमा होता है, इसमें क्या होता है कि जो यानी कि जो दमा का समस्या होती है बालकों को, ठीक है, ये कक्षा में कक्षा शिक्षक सॉरी कक्षा में जो आपका शिक्षा होता है, ठीक है, उसमें शिक्षक ध्यान नहीं देते हैं, जिसके कारण जो ऐसे बालक होते हैं वो सामाजिक और संवेगात्मक समस्याएँ उत्पन्न हो जाती हैं उनमें, ठीक है। और सबसे ज़्यादा आवश्यक होता है कि शिक्षक जो होते हैं वो ऐसे बालकों की पहचान करके उनका ध्यान रखना चाहिए, ठीक है, यानी कि जिनको दमा वगैरह है, ठीक है। और ऐसे बालकों को देख के श्वास मिलने में कठिनाई होती है और इसका मुख्य कारण क्या होता है, एलर्जी होता है। एलर्जी के कारण ही आपको दमा होने का चांसेस रहता है, ठीक है। और ऐसे बालकों में देखिए जो श्वास लेने श्वास मिलता है, ठीक है, वो भी कठिनाई होती है, अभी अभी मैंने बताया, ठीक है। और इसका मुख्य कारण क्या होता है, एलर्जी होता है। और इसका मुख्य लक्षण क्या होता है दमा का, दमा का देखिए मुख्य लक्षण होता है कि जो बालक होता है वो श्वास और प्रश्वास की क्रिया में कठिनाई अनुभव करता है, ठीक है। और ये रोग अधिक शारीरिक काम करने से, ठीक है, तनाव होने से, संवेगात्मक विक्षिप्तता से बढ़ता है। यानी कि जो दमा रोग होता है यदि आप ज़्यादातर फिजिकली काम कर देते हैं, ठीक है, और तनाव में रहते हैं यानी कि टेंशन में रहते हैं, ठीक है, तो इससे संवेगात्मक जो विक्षिप्तता होती है वो बढ़ जाता है, ठीक है। चौथा पॉइंट है आपका गठिया या जोड़ों के रोगों से ग्रस्त बालक, ठीक है।
इसमें क्या होता है कि देखिए जो बालक के जोड़ों में निरंतर दर्द रहता है, ठीक है, गठिया रोगों में, तब उसे गठिया या फिर जोड़ों का दर्द कहा जाता है। यानी कि जिन बालकों के जोड़ों में निरंतर दर्द रहता है, ठीक है, तो उसे क्या बोला जाता है, गठिया या फिर जोड़ों का दर्द। देखिए पहले के समय में क्या होता था, काफ़ी बुजुर्ग महिलाओं में या फिर पुरुषों में देखने को मिलता था गठिया रोग, लेकिन देखिए वर्तमान समय में, ठीक है, जो बच्चे हैं, ठीक है, युवा हैं, सभी को इस रोग से प्रभावित होना पड़ रहा है, ठीक है। जैसे कि बदल रहा है जनरेशन, सब चीज़ में आपके देखिए मिलावट है, कोई चीज़ आपके पास शुद्ध नहीं है। आप दाल चावल भी यदि खा रहे हैं तो उसमें भी आप लोगों को खाद वगैरह क्या से क्या मिला हुआ है, ठीक है, जिससे कि वो मिलावट रूपी हो गया है, ठीक है, शुद्ध कुछ भी नहीं है। पहले के ज़माने में क्या होता था, केवल बस धान का आप बीज डाल दीजिए, ठीक है, उसकी रोपाई हो गई बिना किसी खाद के, ठीक है, केवल पानी से वो क्या होता था, अच्छे प्रकार का फसल बन जाता था। लेकिन वर्तमान समय में ऐसा कुछ होता नहीं है, ठीक है। तो ये जो गठिया जोड़ों के यानी कि दर्द का जो बालक होता है, ठीक है, इन बालकों में देखिए दर्द के साथ साथ सूजन भी आ जाती है, ठीक है, और जिसके विकास में यानी कि जिसके कारण उनका जो विकास होता है उसमें अवरोध उत्पन्न हो जाता है, ठीक है। और ये जो बालक होते हैं गठिया रोगों या फिर जोड़ों गठिया या फिर जोड़ों के रोगों से ग्रस्त हुए असमर्थी व मंदित भी हो जाते हैं, ठीक है। और इस रोग का यानी कि जो गठिया रोग होता है या फिर जोड़ों का रोग होता है, इसकी आरंभ जो होती है फ्रेंड्स, वो आपकी उंगली, जोड़, ठीक है, यानी कि जोड़ की जो कलाई कोहनी होता है, ठीक है, उसमें दर्द होता है, ठीक है, और सूजन भी आरंभ हो जाती है। और इस प्रकार के जो दर्द होते हैं वो बहुत ही असहनीय होते हैं। किसी को यदि आपके आसपास में होगा तो उससे पूछिएगा, ठीक है, कि गठिया जोड़ में, सॉरी गठिया रोग में क्या क्या होता है, तो वो व्यक्ति खुद बताएगा क्या क्या उसको समस्याएँ आती हैं, ठीक है। अगला पॉइंट है आपका खून की कमी से स्वास्थ्य समस्याएँ, यानी कि देखिए ये जो रोग होता है बालक में, ठीक है, बालक के शरीर में खून की कमी हो जाती है और वह कमज़ोर हो जाता है, ठीक है, और उसके शरीर में दर्द भी रहता है। खून की कमी या बालकों में पीलिया या फिर टांगों का अल्सर हो जाता है, ठीक है, और इनकी अस्थियों में, घुटनों में और इनके जोड़ों में दर्द रहता है, ठीक है, इनके सर में निरंतर दर्द बना रहता है, कभी-कभी यह मूर्छित भी हो जाता है, ठीक है। और इसका सबसे मुख्य जो कारण होता है वो आपका अंदर की जो यानी कि रक्त के जो लाल कण होते हैं उसका अभाव हो जाता है। तो सबसे ज़रूरी है यदि आप गर्ल्स हैं, ठीक है, सारे के सारे लड़कियां ही देखिए जितनी भी गर्ल्स हैं वो लोग homescience से पढ़ रही हैं, ठीक है, तो आप लोगों को अपने देखिए आप लोगों की भी बात की जा रही है, बहुत ज़्यादा लोगों को देखिए ब्लड की कमी हो जाती है, ठीक है, तो आप लोगों को अपनी खान पर पे, खान पान पे भी ध्यान देना चाहिए। देखिए जो खून की कमी से स्वास्थ्य समस्याएं होते हैं ये भी आपके स्वास्थ्य बाधित समस्याओं के ही अंतर्गत आते हैं, ठीक है। तो आप लोगों से भी मैं कहूँगी कि अपने स्वास्थ्य का आप लोग ध्यान दीजिए, ठीक है, एग्जाम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा आपका उपरोक्त सभी हो जाएगा, यानी कि इन सभी यानी कि पांच प्रकार से स्वास्थ्य बाधित बालकों को आप वर्गीकृत कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन बनेगा ऑप्शन नंबर आपका सिक्स बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखेंगे अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है।
क्वेश्चन आपका है कि स्वास्थ्य बाधित बालकों के लक्षण हैं, यानी कि जो स्वास्थ्य बाधित बालक हैं उनके कौन कौन से लक्षण होते हैं। पहला ऑप्शन है कि अधिकतर खांसी रहती है, सेकंड ऑप्शन है अधिक भूख लगना, और थर्ड ऑप्शन है स्वभाव चिड़चिड़ा होना, और फोर्थ ऑप्शन है आपका उपर्युक्त सभी, ठीक है। तो देखिए जो स्वास्थ्य बाधित बालकों के लक्षण होते हैं फ्रेंड्स, ठीक है, इनके देखिए काफ़ी लक्षण होते हैं, मैंने केवल यहाँ पर तीन लक्षण लिया है, ठीक है। तो देखिए जो स्वास्थ्य बाधित बालकों के लक्षण होते हैं, ठीक है, अधिकतर उनको खांसी लगती, खांसी होती रहती है, ठीक है, अधिक भूख लगती है, उनका स्वभाव जो होता है उसमें चिड़चिड़ापन हो जाता है, ठीक है। यही तीन ऑप्शन हमने आपको दिया है, तो ये तीनों ही आपके बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, उपर्युक्त यहाँ पर सभी होगा। और भी देखिए जो स्वास्थ्य बाधित बालकों के जो लक्षण होते हैं उसमें क्या होता है, जल्दी वो थकावट महसूस करने लगते हैं, ठीक है, अधीर हो जाते हैं किसी भी चीज़ को लेकर के, ठीक है, उनका तो जो त्वचा है, ठीक है, शरीर का यानी कि जो त्वचा है वो पीला नीला होने लगता है, सांस लेने में उनको तकलीफ होती है, स्वभाव जो होता है वो सामान्य नहीं रहता है, ठीक है, अधिक प्यास लगता है, खुजली होता है, अधिक पसीना आता है, उनका भार यानी कि जो वजन होता है वो कम हो जाता है, और शारीरिक अभ्यास से श्वास फूलने लगते हैं, यानी कि ज़्यादातर वो शारीरिक अभ्यास कोई भी कर देते हैं, ठीक है, तो उनका जो सांस होता है वो फूलने लगता है, खुशी यानी कि सॉरी सूखी खांसी आने लगती है, उनके सीने में दर्द होने लगता है, ठीक है, नाखून होठों का नीला पड़ना यानी कि जो नाखून होते हैं और जो आपके लिप्स होते हैं, होठ, ठीक है, वो नीला पड़ जाते हैं। अक्सर जो बच्चा होता है वो अचेत हो जाता है स्वास्थ्य बाधित बालकों में, ठीक है, और जोड़ों में, टांगों में, भुजाओं में दर्द रहता है, जल्दी गुस्सा करते हैं वो लोग, क्रोधी स्वभाव के होते हैं, ठीक है। तो देखिए इतनी प्रकार के आप लोग, सॉरी इतने जो आपके स्वास्थ्य बाधित बालकों के लक्षण हैं जो अभी अभी मैंने बताया, ठीक है, आप सभी लोग एक बार इस क्लास को देखिएगा। देखिए सारे के सारे जो लक्षण हैं वो किसी भी फॉर्म में आप लोगों को दिए जा सकते हैं, ये जरूरी नहीं है कि केवल आप लोगों को यही तीन ऑप्शन दे, जितने मैंने बताया उसमें से कोई भी आप लोगों को चार ऑप्शन मिल सकता है, तीन ऑप्शन और चौथा आपका उपर्युक्त सभी हो जाएगा। ओके, तो फोर्थ ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखेंगे अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है कि स्वास्थ्य बाधित बालकों की समस्याओं के कौन-कौन से कारण हैं, यानी कि जो स्वास्थ्य बाधित बालकों की समस्याओं के कारण हैं वो कौन-कौन से हैं। पहला ऑप्शन है आपका मानसिक दोष, बिल्कुल सही बात है। यदि देखिए मानसिक रूप से आप किसी दोष यानी कि जो मानसिक रूप से आप पीड़ित हैं, ठीक है, तो भी आपको स्वास्थ्य बाधित बालक कहे जाएंगे, ठीक है। इनकी जो समस्याएं होती है, मानसिक दोष होता है, गर्भ में ही संक्रमण हो जाता है, इससे भी बच्चा स्वास्थ्य बाधित हो जाता है, शरीर में खून की कमी, इससे भी जो बच्चा है वो स्वास्थ्य बाधित बालक हो जाता है। तो ये तीनों ही इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट समस्याओं के कारण हैं, ठीक है, मानसिक दोष का होना, गर्भ में ही संक्रमण हो जाना और शरीर में खून की कमी। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ ही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और एक मिनट।
आज मेरी खुद की थोड़ी सी तबीयत डाउन है, इसलिए मुझे <laughs> काफ़ी ज़्यादा प्यास लग रही है, ठीक है। तो आप लोग डिस्टर्ब नहीं होइएगा, बस एक ही मिनट आप लोग करेंगे। और बार बार देखिए वीडियो रोक करके, यानी कि जब क्लास लेते हैं तो क्लास रोकने का मन नहीं करता है, क्योंकि उससे आवाज़ में क्या है कि प्रॉब्लम आ जाती है, ठीक है, इसलिए मैं वीडियो को रोक नहीं रही हूँ। अगला क्वेश्चन है कि स्वास्थ्य बाधित बालकों को शिक्षा किस प्रकार दी जा सकती है, यानी कि जो स्वास्थ्य बाधित बालक हैं इनको किस प्रकार से शिक्षा दी जा सकती है। पहला ऑप्शन है विशिष्ट विद्यालयों में शिक्षा दी जाए, सेकंड ऑप्शन है बाधित बालकों की भागीदारी को प्रोत्साहन देना, थर्ड ऑप्शन है दोनों और फोर्थ ऑप्शन है कोई नहीं। तो देखिए जो आप स्वास्थ्य बाधित बालकों को शिक्षा देने की बात कह रहे हैं कि आप किस प्रकार से उनको शिक्षा दे सकते हैं, ठीक है। तो जो स्वास्थ्य बाधित बालक हैं सबसे पहले तो उनके लिए एक विशिष्ट शिक्षा या सॉरी विशिष्ट विद्यालयों की स्थापना की जाए जिसमें बालकों को शिक्षा दिया जाए, ठीक है। और सेकंड है कि बाधित बालकों की भागीदारी को प्रोत्साहन, यानी कि जो स्वास्थ्य बाधित बालक हैं, ठीक है, उनके जो भागीदारी है कि उन, यानी कि जो आप लोग ऐसा प्रोत्साहित करिए, उनको मोटिवेट करिए कि जो बच्चा है, जो स्वास्थ्य बाधित बच्चा है वो भी स्कूल आने के लिए तैयार हो जाए, ठीक है। तो जो स्वास्थ्य बाधित तो बालक हैं, ठीक है, सॉरी बाधित बालक यानी कि जो विकलांग बच्चे हैं, ठीक है, उनको प्रोत्साहन देना। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका थर्ड आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि दोनों। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखेंगे अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन थोड़े से लॉन्ग है, देखिए क्वेश्चन है आपका कि स्वास्थ्य बाधित बालकों की सहायता हेतु क्या प्रावधान किए गए हैं, यानी कि जो स्वास्थ्य बाधित बालकों हैं, बालक हैं, ठीक है, इनकी सहायता के लिए कौन-कौन से प्रावधान किए गए हैं। पहला ऑप्शन है आपका असमर्थी बालकों हेतु स्वयंसेवी संस्थाओं का अनुदान अनु सॉरी संस्थाओं को अनुदान सहायता। देखिए बहुत सारे आप लोगों के स्कीम चलाए गए हैं विकलांग बच्चों के लिए, ठीक है, सात प्रकार के स्कीम हैं, सॉरी सात ठो आप लोगों के लिए योजनाएँ चलाई गई हैं और चार योजनाएँ जो अभी हमने पहले की क्लास में सन वाले क्लास में कराए हैं और आप लोगों को जो सात हैं दीनदयाल उपाध्याय वगैरह, ठीक है, और आप लोगों के कई हैं, थोड़ा सा तबीयत डाउन है तो रिकॉल नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, बट कोई बात नहीं। तो उसमें देखिए हम आप लोगों को बहुत अच्छी चीज़ें क्वेश्चन जो है वो हम आप लोगों को पीडीएफ में दिए हुए हैं, ठीक है। तो आप लोग पीडीएफ पे थोड़ा सा ज़्यादा फोकस करिएगा और यूट्यूब पे जो क्लास है वो तो आप लोग पढ़ ही लीजिएगा, ठीक है। पीडीएफ को भी थोड़ा सा ज़्यादा फोकस करिएगा और एक दो दो बार आप लोग सारे क्लास जितने भी आप लोगों को यूट्यूब पर चलाए गए हैं, ठीक है, कल आप लोग सारे क्लास को एक बार रिवीजन जरूर करिएगा, ठीक है। और आप लोग जो ईयर वाले क्वेश्चन है मैं उसको कहूँगी चार से लेकर के पाँच बार आप लोग देखिएगा, ठीक है। और ये आज की जो मैराथन क्लास है इसको भी आप लोग दो तीन बार देख लीजिएगा। एक और आप लोगों का पार्ट वन मैराथन क्लास चला हुआ है उसको भी आप लोग जरूर दो बार देख लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि इसमें जो भी आपके क्वेश्चन है सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही हैं, ठीक है।
दूसरा ऑप्शन है आपका कि सहायक उपकरणों एवं सहायक सामग्री, ठीक है, ये आपका सामग्री है, सामग्री हेतु अनुदान सहायता सहायता। Second option sorry third option है कि रोगग्रस्त बालकों हेतु स्वयंसेवी संस्थाओं द्वारा पुनर्वास व्यवस्था हेतु अनुदान सहायता। फोर्थ ऑप्शन है आपका मानसिक मंदता और रोगग्रस्त बालकों हेतु स्वयंसेवी संस्थाओं का अनुदान सहायता, ठीक है। तो ये सभी देखिए आपके जो स्वास्थ्य बाधित बालक हैं इनकी सहायता के लिए प्रावधान किए गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर फिफ्थ आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपर्युक्त सभी। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखेंगे अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका, मानसिक मंदित बालकों की पहचान का आधार होता है, यानी कि जो मानसिक रूप से मंदित बालक होते हैं, ठीक है, उन आ, उन बालकों का पहचान क्या होता है। तो सबसे पहला ऑप्शन है आपका शैक्षिक उपलब्धि, सेकंड ऑप्शन है आपका बुद्धि लब्धि, थर्ड ऑप्शन है आपका दोनों ही और फोर्थ ऑप्शन है कोई नहीं। तो देखिए जो क्वेश्चंस पूछा गया है कि जो मानसिक मंदित बालक होते हैं, ठीक है, जो मानसिक मंदित बालक होते हैं उनकी पहचान का क्या आधार होता है। तो देखिए जो मानसिक मंदित बालक होते हैं फ्रेंड्स, उनकी पहचान का जो आधार होता है आपका बुद्धि लब्धि होता है, यानी कि आप बुद्धि लब्धि की सहायता से ही आप ये पहचान कर पाएंगे कि कौन बच्चा मानसिक मंदित है कौन नहीं है, ठीक है। तो जो सेकेंड ऑप्शन है वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखेंगे अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि मानसिक मंदता का मुख्य कारण होता है, यानी कि जो मानसिक मंदता का मुख्य कारण होता है वो कौन-कौन होता है। पहला ऑप्शन है आपका वातावरण, सेकंड ऑप्शन है आपका वंशानुक्रम, थर्ड ऑप्शन है दोनों ही और फोर्थ ऑप्शन है कोई नहीं। तो बिल्कुल सही बात, देखिए जो मानसिक मंदता का मुख्य कारण होता है आपका इन्वायरमेंट एंड हेरिडिटी, यानी कि जो आपका वंशानुक्रम होता है ये दोनों ही होता है। यानी कि देखिए आपके वातावरण का भी बहुत बड़ा आपके ऊपर प्रभाव पड़ता है और जो वंशानुक्रम यानी कि जो आपके वंश से चले आ रहे हैं, ठीक है, तो ये दोनों ही जो मुख्य कारण होते हैं, ठीक है, आपके वातावरण और वंशानुक्रम मानसिक मंदता के, ये दोनों ही आपके बिल्कुल करेक्ट हैं। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका थर्ड ही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखेंगे अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है कि मानसिक मंदित बालकों की श्रेणी है, यानी कि जो मानसिक मंदित बालकों की श्रेणी है वो क्या है। पहला ऑप्शन है शारीरिक रूप से बाधित, सेकंड ऑप्शन है मानसिक रूप से बाधित, थर्ड ऑप्शन है आपका अधिगम असमर्थी और फोर्थ ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो देखिए जो मानसिक मंदित बालकों का श्रेणी होता है वो आपका मानसिक रूप से बाधित बालक होते हैं, ठीक है, यानी कि मानसिक रूप से जो बाधित बालक होते हैं वही आपके मानसिक मंदित बालकों की श्रेणी के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। तो जो सेकंड ऑप्शन होगा वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखेंगे अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है।
क्वेश्चन है आपका अगला कि मानसिक मंदता या फिर मानसिक विमंदित बालक होते हैं, ठीक है, यानी कि मानसिक मंदता या मानसिक विमंदित बालक होते हैं। पहला ऑप्शन है सीखने में अत्यधिक धीमे, सेकेंड ऑप्शन है प्रतिक्रिया न करने वाले, थर्ड ऑप्शन है आपका पूरी तरह से समझने, बोलने, खेलने अपे यानी कि खेलने, अपेक्षित तरीके से चलने में अक्षम रहना, और फोर्थ ऑप्शन है आपका उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर देखिए जो आपके मानसिक विमंदित या फिर मान सॉरी मान सॉरी मानसिक मंदिता या फिर मानसिक विमंदित जो बालक होते हैं, सबसे पहले तो ये देखिए सीखने में अत्यधिक धीमे होते हैं, क्योंकि जिनका आईक्यू लेवल होता है काफ़ी कम होता है, ठीक है, तो सीखने में धीमे होते हैं औसत बालकों यानी कि सामान्य बालकों से। सेकेंड ऑप्शन है आपका कि प्रतिक्रिया न करने वाले, यानी कि खुद से ये कोई प्रतिक्रिया नहीं करते हैं, पूरी तरीके से ये समझने, ठीक है, बोलने, खेलने, अपेक्षित तरीके से चलने में ये अक्षम होते हैं जो मानसिक विमंदित बालक होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो फोर्थ ऑप्शन होगा वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपरोक्त सभी, ओके। तो यहाँ पर जो आपका राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ जो है वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो चलिए अब हम लोग अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखेंगे हमारा अगला क्वेश्चन क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि बालक के विकास काल में मानसिक मंदता की समस्या प्रमुख रूप से किसकी चिंता का विषय है, यानी कि जो बालक के विकास काल में मानसिक मंदता की जो समस्या है, ठीक है, उसकी प्रमुख रूप से किसकी चिंता का विषय है। पहला ऑप्शन है आपका अभिभावकों के, सेकेंड ऑप्शन है आपका शिक्षाविदों के, थर्ड ऑप्शन है आपका चिकित्सकों के और फोर्थ ऑप्शन है उपर्युक्त सभी। तो देखिए सबसे पहले जो बात कही गई है कि जो बालक के विकास काल में जो मानसिक मंदता की समस्या होती है वो प्रमुख रूप से किसकी चिंता का विषय है। तो यहाँ पर देखिए जो यदि कोई बालक मानसिक विमंदित है, ठीक है, और उसको समस्या हो रही है तो उसको सबसे ज़्यादा चिंता तो सबसे पहले उसके अभिभावकों को होती है, उसके माता पिता को होती है, ठीक है, शिक्षाविदों को होती है, यानी कि जो उसको, जो उसके टीचर हैं, ठीक है, यदि वो बार बार समझा रहे हैं, बच्चा सीख नहीं पा रहे, तो वो भी एक शिक्षक के लिए चिंता की बात हो जाती है, यानी कि चिंता का विषय हो जाता है। तीसरा है आपका last point, sorry third point है आपका चिकित्सकों, यानी कि जो उनका इलाज कर रहे हैं उनके लिए भी एक प्रमुख रूप से चिंता का विषय ये बन जाता है, ठीक है। तो यानी कि जो बालक के विकास काल में मानसिक मंदता की समस्या है वो प्रमुख रूप से किसकी चिंता का विषय है, तो आपके अभिभावकों, शिक्षाविदों, चिकित्सकों, ठीक है, इन तीनों के ही चिंता का विषय है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ओके। अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखेंगे अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि मानसिक मंदता से प्रभावित बालक समान आयु के सामान्य बालकों से प्रत्येक क्षेत्र में होता है। पहला ऑप्शन है आगे, सेकेंड ऑप्शन है आपका पिछड़ा, थर्ड ऑप्शन है सामान्य और फोर्थ ऑप्शन है कोई नहीं। तो जाहिर सी बात है कि जो कोई भी मानसिक मंदता से प्रभावित बालक है, ठीक है, तो अपने समान आयु यानी कि दो बच्चे हैं, एक आपका औसत बुद्धि लब्धि वाला बच्चा है, दूसरा आपका मानसिक मंदता वाला बच्चा है, ठीक है। तो जाहिर सी बात है कि जो मानसिक मंदता वाला बच्चा होगा वो अपने समान आयु के बालक से पिछड़ा हुआ होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका थर्ड होगा, यानी कि कोई भी बच्चा सामान्य बालक है, ठीक है, तो अपने सारे कार्यों को आसानी से कर सकता है, टीचर्स के द्वारा भी बताई गई जो बातें होती हैं उसको वो ठीक प्रकार से समझ लेता है। लेकिन वहीं जो मानसिक मंदता वाले बच्चे होते हैं उनको एक बार कोई भी चीज़ समझाने पर समझ में नहीं आता, ठीक है, उनको बार बार समझाने का एक टीचर प्रयास करता है, माता पिता के भी द्वारा और चिकित्सक के द्वारा भी थोड़ी समस्याएँ आती रहती हैं, ठीक है। तो प्रत्येक क्षेत्र में अपने सामान्य आयु के बालक जो होते हैं उनसे वो पिछड़ा हुआ रहता है। कौन? मानसिक मंदता से प्रभावित बालक, ओके। तो यहाँ पर सेकेंड ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखेंगे अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है कि मानसिक मंदता के अर्थ को स्पष्ट करने के लिए किन किन शब्दों का प्रयोग किया जाता है। ये आपका शब्द है, ठीक है, यानी कि मानसिक मंदता के अर्थ को स्पष्ट करने के लिए किन किन शब्दों का प्रयोग किया गया है। पहला ऑप्शन है आपका मानसिक हीनता, सेकेंड ऑप्शन है धीमे सीखने वाला या फिर पिछड़े, ठीक है, थर्ड ऑप्शन है मानसिक विकलांग, मानसिक दुर्बलता और फोर्थ ऑप्शन है उपर्युक्त सभी। बिल्कुल सही बात है। देखिए जो मानसिक मंदता है इसका अर्थ स्पष्ट करने के लिए आपके कई शब्दों का प्रयोग किया गया, ठीक है। इसमें से आपके मुख्य शब्द है मानसिक हीनता, ठीक है, और धीमे सीखने वाला, पिछड़े हुए, मानसिक विकलांगता और मानसिक दुर्बलता, ठीक है। तो ये आपके तीनों ही ऑप्शन जो दिए गए हैं बिल्कुल करेक्ट हैं। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन बनेगा ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपर्युक्त सभी। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखेंगे अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि विमंदित शब्द का प्रयोग किसने किया, यानी कि जो विमंदित शब्द है, ठीक है, इसका प्रयोग किसने किया था। पहला ऑप्शन है आपका विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि W H O, second option है आपका यूनिसेफ, थर्ड ऑप्शन है आपका Red Cross Society, fourth option है आपका अमेरिकन साइकिएट्रिक सॉरी एसोसिएशन, ठीक है। तो देखिए जो विमंदित बालक का प्रयोग किया है सबसे पहले, ठीक है, या फिर आप ऐसे भी बोल सकते हैं विबंधित शब्द का प्रयोग करने वाला कौन है, तो आपका विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यू एच ओ है, जिन्होंने विबंधित शब्द का प्रयोग किया था, ठीक है। तो यहाँ पर जो फर्स्ट ऑप्शन होगा वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि डब्ल्यू एच ओ। चलिए तो फर्स्ट ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखेंगे अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है कि मानसिक अपर्याप्तता शब्द का प्रयोग किसने किया है, यानी कि जो मानसिक अपर्याप्तता है, देखिए अभी हमने बात किया विबंधित शब्द का प्रयोग, तो जो विबंधित शब्द का प्रयोग किया गया है वो आपके डब्ल्यू एच ओ के द्वारा किया गया है। अब आपसे बात कहा गया है कि जो मानसिक अपर्याप्तता शब्द का प्रयोग किया है वो किसने किया है। पहला ऑप्शन है आपका यूनिसेफ, सेकेंड ऑप्शन है आपका अमेरिकन साइक्रिएट्रिक Psychiatric association, third option है आपका रेड क्रॉस सोसाइटी और फोर्थ ऑप्शन है डब्ल्यू एच ओ। तो देखिए जो मानसिक अपर्याप्तता शब्द का प्रयोग किया गया है, ठीक है, वो आपके अमेरिकन साइकिएट्रिक एसोसिएशन के द्वारा प्रयोग किया गया है मानसिक अपर्याप्तता। देखिए ये सब क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं कि विमंदित शब्द का प्रयोग किसने किया है, मानसिक अपर्याप्तता का शब्द शब्द का प्रयोग किसने किया है, ठीक है। तो ये आपके दोनों क्वेश्चन जो है वो इस चैप्टर से मोस्ट इंपॉर्टेंट बन सकते हैं। तो यहाँ पर आपका सेकेंड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखेंगे अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि सौम्य या फिर अति अल्प मानसिक मंदता का बुद्धि लब्धि कितना होता है, यानी कि जो देखिए सौ सौम्य या फिर मानसिक मंदता वाले बुद्धि लब्धि वाले बच्चे होते हैं, ठीक है, उनका जो बुद्धि लब्धि होता है वो कितना होता है। तो सबसे पहले आप लोग समझिएगा कि जो सौम्य यानी कि जो मानसिक मंदता वाले बालक होते हैं, ठीक है, देखिए इस श्रेणी में जो व्यक्ति आते हैं उनकी जो बौद्धिक क्षमता होती है फ्रेंड्स वो सामान्य व्यक्तियों से थोड़ी ही कम होती है, ठीक है। आपके सामान्य व्यक्तियों की जो बुद्धि लब्धि वो कितना होता है, वो आपका नब्बे से लेकर के एक सौ दस तक होता है, ठीक है। और जो आपके सौ में या फिर अति अल्प मानसिक मंदता वाले बालक होते हैं उनका इनसे थोड़ा सा कम होता है। इनका सामाजिक एवं संप्रेषण जो कौशल होता है वो सामान्य ही होता है, ठीक है। और ये किसी प्रकार की मस्तिष्क की विकृति या फिर शारीरिक विसंगतियाँ इनमें नहीं होती हैं और ये अक्सर आत्मनिर्भर व्यक्ति होते हैं, ठीक है। यानी कि जो अति सॉरी सौम्य या फिर अति अल्प मानसिक मंदता वाले बुद्धि लब्धि के होते हैं। तो इनका पहला ऑप्शन है पचास से पचपन से लेकर के लगभग सत्तर तक बुद्धि लब्धि होता है। सेकंड ऑप्शन है पैंतीस से चालीस से, यानी कि पैंतीस से लेकर के चालीस के से आपके पचास से पचपन तक। और सेकंड ऑप्शन है पच्चीस से पैंतीस तक था, सॉरी पच्चीस से पैंतीस तक। और फोर्थ ऑप्शन है आपका बीस से बीस या फिर पच्चीस से भी कम, ठीक है। तो देखिए जो सौम्य या फिर अति अल्प मानसिक मंदता का जो बुद्धि लब्धि होता है, ठीक है, वो आपका पचास पचपन से लेकर के सत, लगभग सत्तर तक होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका फर्स्ट ऑप्शन जो होगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि मध्यम या अल्प मानसिक मंदता वाले व्यक्ति का बुद्धि लब्धि कितना होता है, यानी कि देखिए जो मध्यम या फिर अल्प मानसिक मंदता वाले व्यक्ति या फिर बालक होते हैं, इसमें देखिए जो यानी कि जो मध्य या फिर अल्प मानसिक मंदता वाले व्यक्ति होते हैं, इस श्रेणी में जो व्यक्ति होते हैं उनका जो बौद्धिक क्षमता होता है वो आपका सामान्य से काफ़ी कम होता है, ठीक है। और ये जीवन के प्रारंभिक वर्षों में ही इनका जो विलंबित विकास होता है वो नजर आने लगता है। इन्हें क्रियात्मक सॉरी इसमें यानी कि इनको जो मध्य या फिर अल्प मानसिक मंदता वाले बालक होते हैं, ठीक है, ये क्रियात्मक समन्वय एवं संयोजन में इनको कठिनाई होने लगता है, ठीक है। तो इनका जो बुद्धि लब्धि होता है वो कितना होता है, पहला ऑप्शन है आपका बीस पच्चीस से लेकर बीस से पच्चीस सॉरी बीस पच्चीस से लेकर के ओहो, ऑप्शन इसमें गलत दिया है, ठीक है, ये वाला ऑप्शन आपका नहीं रहेगा, बीस से पच्चीस तक ही केवल रहेगा, ठीक है, यहाँ तक इसको काट दीजिए, बीस से पच्चीस। सेकेंड ऑप्शन है आपका पैंतीस से चालीस, पैंतीस से चालीस से लेकर के पचास पचपन तक। थर्ड ऑप्शन है आपका पचास पचपन से लगभग सत्तर तक। फोर्थ ऑप्शन है आपका चालीस से पचास तक। तो यहाँ पर देखिए जो आपके मध्य या फिर अल्प मानसिक मंदता वाले व्यक्ति का बुद्धि लब्धि होता है वो पैंतीस चालीस से लेकर के लगभग सॉरी पचास पचपन तक होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो सेकेंड ऑप्शन होगा वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखेंगे अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि गंभीर मानसिक मंदता वाले व्यक्ति का बुद्धि लब्धि कितना होता है, यानी कि जो गंभीर रूप से मानसिक मंदता वाले व्यक्ति होते हैं उनका बुद्धि लब्धि कितना होता है। पहला ऑप्शन है बीस पच्चीस से लेकर के पैंतीस चालीस तक, सेकंड ऑप्शन है आपका पचास से पचपन तक, थर्ड ऑप्शन है आपका पैंतीस से चालीस तक और फोर्थ ऑप्शन है बीस से कम। तो देखिए जो गंभीर मानसिक मंदता वाले बालक होते हैं इनका जो देखिए बौद्धिक क्षमता होता है वो न्यून की तरह यानी कि न्यून स्तर की होती है, ठीक है। इनका शारीरिक क्षति एवं बहुविकलांगता इनके अंतर्गत पाई जाती है और ये 24 घंटे देखभाल की आवश्यकता इनको होती है, ये दूसरों पर पूर्णतः यानी कि पूर्ण रूप से ये निर्भर होते हैं, ठीक है। तो इनका जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो क्या हो जाएगा, यानी कि जो गंभीर रूप से होते हैं वो आपका 20-25 से लेकर के 35-40 तक होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो फर्स्ट ऑप्शन दिया है वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जो गंभीर मानसिक मंदता वाले व्यक्ति होते हैं, ठीक है। चलिए अब हम लोग अगले अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है कि अति गंभीर मानसिक मंदता वाले व्यक्ति का बुद्धि लब्धि कितना होता है, यानी कि जो एकदम ही गंभीर मानसिक मंदता वाले व्यक्ति होते हैं उनका बुद्धि लब्धि कितना होता है। तो सबसे पहले तो देखिए, अच्छा मैंने आप लोगों को गंभीर मानसिक मंदता की जगह अति गंभीर मानसिक मंदता के बारे में अभी अभी मैंने बताया था, ठीक है। तो बिल्कुल सही बात है। चलिए जो अति गंभीर मानसिक मंदता वाले व्यक्ति होते हैं वो उनका जो बुद्धि लब्धि होता है कितना होता है, पहला ऑप्शन है बीस या पच्चीस से कम, सेकंड ऑप्शन है बीस या पच्चीस से अधिक, थर्ड ऑप्शन है सत्तर से अधिक और फोर्थ ऑप्शन है पचास से अधिक। यानी कि देखिए जो अति गंभीर मानसिक मंदता वाले होते हैं वो आपके सबसे कम वाले होते हैं, ठीक है। तो जो अति गंभीर मानसिक मंदता वाले व्यक्ति होते हैं उनका जो बुद्धि लब्धि होता है वो पच्चीस पच्चीस या फिर सॉरी बीस या पच्चीस से कम होता है, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन जो होगा वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि डूल के अनुसार मानसिक मंदित बालकों की विशेषताएँ होती हैं, यानी कि डूल आपके एक मनोवैज्ञानिक है, इन्होंने मानसिक मंदित बालकों की कौन-कौन सी विशेषताएँ बताई हैं। पहला ऑप्शन है सामाजिक अक्षमता होती है, बिल्कुल सही बात है। देखिए जो मानसिक मंदित बालक होते हैं, ठीक है, वो सामाजिक रूप से अक्षम होते हैं, ठीक है। सेकेंड ऑप्शन है मानसिक मंद सॉरी मंदित बालक सामान्य बालकों से भिन्न स्तर के होते हैं, बिल्कुल सही बात है। देखिए जो मानसिक बालक सॉरी मंदित बालक होते हैं वो सामान्य सामान्य बालकों से निम्न स्तर के होते हैं, उनसे पिछले स्तर के होते हैं, यानी कि निम्न होते हैं, ठीक है। थर्ड ऑप्शन है इनकी कमजोरियों का संबंध विकास से जुड़ा होता है, बिल्कुल सही बात है। यदि देखिए ये कमज़ोर हैं, वीक हैं, तो उनका जो विकास होता है वो अच्छे से हो नहीं पाता, तो इस प्रकार से ये विकास से जुड़ा हुआ है। और फोर्थ ऑप्शन है इसमें सुधार या उपचार का कोई अवसर नहीं होता, यानी कि जो मानसिक विमंदित बालक होते हैं डूल के अनुसार कहा गया है कि इनमें सुधार या फिर उपचार का कोई अवसर नहीं होता, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो आपका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका फिफ्थ बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। ओके, चलिए अब हम लोग अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि मानसिक मंदित बालकों की परिभाषा सर्वप्रथम किसने दी थी, यानी कि जो मानसिक मंदित बालकों की परिभाषा है वो सबसे पहले किसने दिया था? डूल ने दिया था, क्रो एवं क्रो ने, या फिर आपके स्किनर ने, या फिर फ्रैंडसन ने, ठीक है। तो देखिए जो मानसिक मंदित बालकों की परिभाषा है वो सबसे पहले किसने दिया था, तो वो आपके डूल साहब ने दिया था, ठीक है। फर्स्ट ऑप्शन जो है वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन है क्रो एवं क्रो के अनुसार मानसिक मंदित बालकों की विशेषताएँ बताइए। अभी अभी आपने ऊपर डूल के अनुसार मानसिक मंदित बालकों की विशेषताएँ पढ़ा, ठीक है। अब आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा अगला, क्रो एवं क्रो के अनुसार मानसिक मंदित बालकों की विशेषताएँ। पहला ऑप्शन है मित्र बनाने की अधिक इच्छा, सेकेंड ऑप्शन है आपका विद्यालय में असफलताओं के कारण निराशा, थर्ड ऑप्शन है आपका संवेगात्मक और सामाजिक असमायोजन, फोर्थ ऑप्शन है उपर्युक्त सभी। तो देखिए यहाँ पर जो क्रो एवं क्रो के अनुसार मानसिक मंदित बालकों की विशेषताएँ बताई गई हैं, ठीक है। उन्होंने कहा है कि जो मानसिक मंदित बालक होते हैं उनको मित्र बनाने की अधिक इच्छा होती है, विद्यालय में असफलताओं के कारण वो निराश हो जाते हैं और सामाजिक सॉरी संवेगात्मक और सामाजिक असमायोजन उनके अंतर्गत देखने को मिलता है, ठीक है। जो तीनों ही बातें बिल्कुल सही कही गई हैं क्रो एवं क्रो के अनुसार। तो यहाँ पर जो आपका राइट ऑप्शन बनेगा ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है स्किनर के अनुसार मानसिक मंदता की विशेषताएँ बताइए। देखिए जो स्किनर है, ठीक है, स्किनर साहब, उन्होंने मानसिक मंदता की कौन-कौन सी विशेषताएँ बताई है। पहला ऑप्शन में इन्होंने कहा है कि सीखी हुई बात को नई परिस्थितियों में प्रयोग करने में कठिनाई होती है। बिल्कुल सही बात है, यदि बच्चा मानसिक विमंदित बालक है तो एक यानी कि एक जगह से कोई भी शिक्षा ग्रहण उसने किया है तो उसको वो नई परिस्थितियों में यानी कि प्रयोग करने में उसको कठिनाई महसूस होती है, ठीक है। सेकेंड ऑप्शन है मान्यताओं के संबंध में अटल विश्वास करना, यानी कि जो भी उसके मान्यताएँ होते हैं, ठीक है, वो उसमें एक अटल विश्वास धारणा यानी कि विश्वास करता है। थर्ड ऑप्शन है दूसरों की चिंता न करके केवल अपनी चिंता करता है, ठीक है, यानी कि जो मानसिक विमंदित बालक है स्किनर साहब ने कहा है कि वो दूसरों की चिंता न करके केवल अपनी ही चिंता करता है, ठीक है। तो तीनों ही बातें यहाँ पर बिल्कुल सही कही गई हैं। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन बनेगा ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ ही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है।
क्वेश्चन है कि फ्रेंडसन के अनुसार मानसिक विमंदिता का, सॉरी, मानसिक विमंदिता की विशेषताएँ बताइए, यानी कि जो फ्रेंडसन है, ठीक है, इनके अनुसार आपको मानसिक विमंदिता की विशेषताएँ बताना है, ठीक है। पहला ऑप्शन है आत्मविश्वास का अभाव, सेकेंड ऑप्शन है आपका पच, पचास पचास सत्तर या फिर पचास से सत्तर या फिर पचहत्तर तक बुद्धि लब्धि होती है। थर्ड ऑप्शन है बहुधा भाव भाव विस्पूर्ण व्यवहार, भावपूर्ण व्यवहार सॉरी भावपूर्ण व्यवहार होना चाहिए, ठीक है, बहुधा भावपूर्ण व्यवहार। और फोर्थ ऑप्शन है उपर्युक्त सभी। तो देखिए जो यहाँ पर आपसे भावावेशपूर्ण होना चाहिए, ठीक है, भावावेशपूर्ण, ये आपका भावावेश होना चाहिए, ठीक है, भावावेशपूर्ण व्यवहार। तो देखिए जो फ्रेंडसन के अनुसार मानसिक विमानता की परिभाषा कही गई है, उन्होंने कहा कि अब आत्मविश्वास का अभाव होता है, इनका जो बुद्धि लब्धि होता है वो पचास से सत्तर या फिर पचहत्तर तक बुद्धि लब्धि होता है और बहुधा ये भावा भावावेशपूर्ण इनका व्यवहार होता है। तो यहाँ पर इन्होंने तीनों ही बातें सही कही हैं, तो जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ जो है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि मानसिक मंदता के कौन-कौन से कारण होते हैं, यानी कि जो मानसिक मंदता के कारण होते हैं वो कौन-कौन से कारण होते हैं। पहला ऑप्शन है आपका जन्म के पूर्व के कारण, सेकंड ऑप्शन है आपका जन्म के समय के कारण या फिर प्रसवकालीन कारण, थर्ड ऑप्शन है आपका जन्म के पश्चात का कारण या फिर प्रसवोत्तर कारण, और फोर्थ ऑप्शन है उपर्युक्त सभी। ठीक है, तो देखिए जो यहाँ पर आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि मानसिक मंदता के कौन-कौन से कारण होते हैं, तो सबसे पहले तो देखिए आप लोगों के जन्म के पूर्व के कारण होते हैं, ठीक है, और जन्म के समय के कारक या फिर प्रसवकालीन कारक होता है, और लास्ट आपका जन्म के पश्चात या फिर प्रसवोत्तर कारण होते हैं। तो ये तीनों ही कारण आपके मानसिक मंदता के मोस्ट इंपॉर्टेंट रूप से होते हैं। तो यहाँ पर जो फोर्थ ऑप्शन होगा वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपर्युक्त सभी। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखिए सिर में दर्द भी काफ़ी हो रहा है, ठीक है, तो क्लास को थोड़ा सा जल्दी जल्दी कंप्लीट करते हैं, उसके बाद क्लास को एंड करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन है कि मानसिक मंदता के जन्म के पूर्व के कौन-कौन से कारक हैं, यानी कि जो मानसिक मंदता के आप लोगों ने अभी अभी तीन कारक पढ़ा था, ठीक है, अब आपसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि जो जन्म के पूर्व के कारण हैं वो कौन-कौन से हैं। पहला ऑप्शन है आनुवंशिक असामान्यता, सेकेंड ऑप्शन है आपका वंशानुगत असामान्यता, थर्ड ऑप्शन है आपका भ्रूण विकास को सॉरी भ्रूण विकास को प्रभावित करने वाले कारण, और फोर्थ ऑप्शन है आपका उपर्युक्त सभी। तो सबसे पहले देखिए मैंने हर एक चीज़ के लिए, यानी कि किसी भी विकास को आपको प्रभावित कर रहा है तो सबसे पहला आपका आनुवंशिक कारक होता है, ठीक है, जो आपका जन्म के पूर्व हो जाता है, और आपका वंशानुगत असामान्यता होता है और भ्रूण विकास को प्रभावित करने वाले कारक होते हैं। तो ये तीनों ही आपके मानसिक मंदता के जन्म के पूर्व के कारण होते हैं, ठीक है।
देखिए, आनुवंशिकता असामान्यता आप सभी लोग जानते होंगे कि जो इसके अंतर्गत आते हैं वो आपके मानसिक मंदिताएँ शामिल है जो आपके गर्भ धारण के समय प्रभावित कर सकती हैं, ठीक है। दोषपूर्ण जीन्स के द्वारा उत्पन्न विकास जो होती है वो गुणसूत्री असामान्यताएँ, जिसमें कि जीन्स एवं गुणसूत्र में ही असामान्यता पाई जाती है, ठीक है। तो ये आपका आनुवंशिक कारण होता है। वंशानुगत कारण में होता है, यानी कि जो असामान्यताएँ होती हैं वंशानुगत में, ठीक है, उसके जो प्रमुख वाहक होते हैं वो आपके पुरुष अथवा यानी कि जो पुरुष होते हैं या फिर स्त्री होते हैं, ठीक है। और दूसरे वाहक स्त्री या फिर पुरुष से जो गर्भधारण इस समय जो होती है वो असामान्यता को भ्रूण में हस्तांतरित कर देती है। इस प्रकार की जो असामान्यता होती है वो आपके कई प्रकार के होते हैं, ठीक है। और चौथा होता है कि भ्रूण विकास, सॉरी थर्ड पॉइंट आपका होता है भ्रूण विकास को प्रभावित करने वाले कारक, यानी कि देखिए जो भ्रूण विकास को प्रभावित करने वाले कारक होते हैं उसमें क्या होता है कि देखिए जो गर्भकालीन वातावरण होता है, ठीक है, उसको निर्धारित व नियंत्रित करते हैं, जिसके कि जिससे कि जो भ्रूण है, ठीक है, उसके मस्तिष्क विकास में बाधा आती है और इनका जो प्रभाव होता है वो विशेष रूप से गर्भावस्था की प्रथम तिमाही में अधिक घातक होता है, ठीक है, क्योंकि देखिए यही वह समय होता है जब भ्रूण का मस्तिष्क जो होता है वो तीव्र गति से निर्मित व विकसित होता है, यानी कि देखिए जो स्टार्टिंग के थ्री मंथ होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है, किसी भी यानी कि भ्रूण विकास को प्रभावित करने के लिए। तो यहाँ पर देखिए जो आपका राइट ऑप्शन होगा, ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपरोक्त सभी। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि मानसिक मंदता के जन्म के समय के कौन-कौन से कारक हैं, यानी कि जो जन्म के समय कारण होते हैं वो कौन-कौन से हैं। पहला ऑप्शन है आपका अपरिपक्व शिशु का जन्म हो सकता है, टाइम पर बच्चे का जन्म नहीं हुआ है, ठीक है, यानी कि नौ मंथ बाद उसका जन्म न होकर के उसका जन्म पहले ही हो गया है, परिपक्व अवस्था में ही जन्म हो गया है, यानी कि से सेवन मंथ पे या फिर एट मंथ पे, तो वो आपके अपरिपक्व शिशु कहे जाते हैं, ठीक है। सेकेंड आपका ऑप्शन है कठिन एवं लंबी प्रसव प्रक्रिया। देखिए कभी-कभी क्या होता है, किसी किसी का जो प्रसव प्रक्रिया होता है वो काफ़ी लंबी और कठिन होता है, ठीक है, तो ये भी आपके जो मानसिक मंदता का एक कारण ये भी बन जाता है, कठिन एवं लंबी प्रसव प्रक्रिया, ठीक है। और थर्ड पॉइंट है आपका ऑक्सीजन की कमी। कभी कभी देखिए कुछ बच्चों को ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, जिससे कि उनका जो मानसिक मन, यानी कि जो मानसिक, जो मानसिक विकास होता है वो अच्छे से हो नहीं पाता है, जिसके कारण बालक मानसिक विमंदित बन जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर भी आपका फोर्थ ऑप्शन जो होगा वो आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपर्युक्त सभी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि मानसिक मंदता के जन्म के पश्चात के कौन-कौन से कारण हैं, ठीक है, यानी कि जो मानसिक मंदता के जन्म के बाद के जो कारण होते हैं। सबसे पहला तो आपका दुर्घटना एवं आघात होता है, बिल्कुल सही बात, आप यदि कहीं आपका एक्सीडेंट हो गया है, ठीक है, आपके दिमाग में कोई क्षति पहुंच गई है, ठीक है, कोई आपको आघात यानी कि ज़्यादातर गहराई वाला चोट लग गए हैं, तो वो भी आपके मानसिक मंदता का एक जन्म के पश्चात का कारण आता है। संक्रामक रोग, कोई भी आपको संक्रमण वाले रोग हो गए हैं, उससे भी आपका जो मानसिक विकास होता है वो डेवलप नहीं होता है, जिससे कि मानसिक विमंदित बालक आप बन जाते हैं। वातावरणीय कारक, बिल्कुल सही बात है, यदि आपका एनवायरनमेंट अच्छा नहीं है, ठीक है, गंदा एनवायरनमेंट है, तो बच्चे का जो विकास होता है वो अच्छे से हो नहीं पाता। इसलिए मानसिक विकास करने के लिए आपका जो वातावरण यानी कि जो एनवायरमेंटल फैक्ट्स होते हैं, ठीक है, उसको अच्छा रखना चाहिए। तो ये तीनों ही आपके मानसिक मंदता के जन्म के पश्चात के मुख्य कारण होते हैं, दुर्घटना एवं चोट, संक्रामक रोग, वातावरणीय कारक, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो फोर्थ ऑप्शन होगा वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपरोक्त सभी। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। अगला क्वेश्चन है आपका कि मानसिक रूप से मंदित बालकों की शिक्षा शिक्षा के लिए कौन-कौन सी व्यवस्था होनी चाहिए, यानी कि जो मानसिक रूप से मंदित बालक हैं, ठीक है, इनकी शिक्षा के लिए कौन-कौन सी व्यवस्था होनी चाहिए। सबसे पहला ऑप्शन है आपका विशिष्ट विद्यालयों की स्थापना की जाए, यानी कि आ, कुछ अच्छे विद्यालयों की स्थापना की जाए जिसमें कि जो बालक हैं, ठीक है, उनको पढ़ने के लिए अच्छी सुविधाएँ हों, ठीक है। तो अच्छी सुविधाएँ किसमें होंगी, जब आपका जो कॉलेज है यानी कि जो विद्यालय है वो जब विशिष्ट यानी कि विद्यालय होगा तभी उसमें आपको अच्छी तरीके की सुविधाएँ मिल पाएंगी, ठीक है। सेकंड ऑप्शन है आपका विशिष्ट कक्षाओं की स्थापना की जाए, यानी कि देखिए जो मानसिक विमंदित बालक है उनके लिए विशिष्ट कक्षा, यानी कि जितने भी वहाँ पर आपका ऑडियो विजुअल जो भी आपकी सामग्री होती है, श्रव्य दृश्य सामग्री, आप उसका उपयोग करिए, ठीक है, यानी कि होना चाहिए आपके क्लास में जितने भी बच्चों के सीखने के लिए जो भी ज़रूरत के सामान होते हैं, जो भी उपकरण होते हैं, ठीक है, ये सभी चीज़ें आपके विशिष्ट कक्षाओं के अंतर्गत मिलती हैं, तो इसलिए आपको विशिष्ट कक्षाओं की स्थापना करनी चाहिए। थर्ड ऑप्शन है अच्छे शिक्षकों की नियुक्ति, यानी कि जो अच्छे लेवल के टीचर्स हैं, ठीक है, जो मानसिक विमंदित बालकों को अच्छे से समझ करके उनको शिक्षा दी जाए, दे सकें, ठीक है, तो अच्छे शिक्षकों की नियुक्ति की जाए। फोर्थ ऑप्शन है छोटे समूहों में शिक्षा दी जाए, यानी कि देखिए जैसे कि क्या होता है कि तीस बच्चों पर एक टीचर होता है, ठीक है, लेकिन वहीं पर देखिए कोई विकलांग बच्चा है तो आप वो लोग, आप लोग वहाँ पर जो बच्चों की संख्या वो कम कर सकते हैं, यानी कि दस दस का आप लोग ग्रुप बना दीजिए, ठीक है, यदि कोई बच्चा विकलांग है, ठीक है, तो दस का ग्रुप बना देंगे, पाँच का ग्रुप बना दीजिए। तो यदि जब आप छोटे ग्रुप में पढ़ाई कराएंगे, ठीक है, पंद्रह के ग्रुप में करा दीजिए, यानी कि पंद्रह बच्चों पर एक टीचर लगा दीजिए, तो जो बच्चा है वो चालीस मिनट में या फिर तीस मिनट में पूरे के पूरे बच्चों पर ध्यान दे देगा। यदि बच्चों की संख्या ज़्यादा रहेगी, टीचर केवल एक ही है, तो सारे बच्चों पर वो ध्यान भी नहीं दे पाएगा। जो बच्चे अच्छे रहते हैं थोड़े से उन्हीं पर ध्यान जाता है और सारे बच्चे पीछे छूट जाते हैं, ठीक है, इसलिए जो बच्चों का रिजल्ट होता है वो अच्छा नहीं हो पाता। तो देखिए जो मानसिक रूप से मंदित बालक होते हैं इनके लिए ये चारों ही महत्वपूर्ण यानी कि शिक्षा के लिए व्यवस्थाएं होनी चाहिए, ठीक है। तो आपको चारों ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर फिफ्थ जो है वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपर्युक्त सभी। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। देखिए अगला क्वेश्चन आपका संवेगात्मक विक्षिप्त बालकों से कहा गया है, यानी कि जो आपके इमोशनली डिस्टर्ब चाइल्ड रहते हैं, ठीक है, यानी कि जो संवेगात्मक रूप से डिस्टर्ब बालक होते हैं उनके बारे में हम लोग यहाँ पर थोड़ा सा चर्चा करेंगे, यानी कि क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। ओके, तो सबसे पहले हम लोग देखिए हमारा जो क्वेश्चन है कि जो संवेगात्मक रूप से विक्षिप्त बालक होते हैं उनकी विशेषताएं सबसे पहले पूछ लिया है, ठीक है। सबसे पहले संवेगात्मक विक्षिप्त बालकों की विशेषताएं यहाँ पर हमसे पूछ लिया गया है। तो देखिए पहला ऑप्शन इसमें दिया गया है कि ऐसे बालक सीखने में अयोग्य होते हैं, बिल्कुल सही बात है। देखिए जब बच्चा संवेगात्मक रूप से विक्षिप्त है, ठीक है, तो जो ऐसा बालक होता है उसको सीखने में आ, क्या होता है, यानी कि कोई भी चीज़ को अधिगम यानी कि सीखने में अयोग्य होता है। सेकंड ऑप्शन है पारस्परिक संबंधों को करने में अयोग्य होता है, यानी कि पारस्परिक जो भी उसके कुछ संबंध होते हैं, ठीक है, पर्सनल, उसको संबंध रखने में वो भी वो अयोग्य होता है। थर्ड पॉइंट है कि इनकी सोच भी सामान्य नहीं होती है, ठीक है। तो ये तीनों ही आपके संवेगात्मक विक्षिप्त बालकों की विशेषताएं हैं। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन बनेगा ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपर्युक्त सभी। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि संवेगात्मक विक्षिप्त बालकों की विशेषताओं को किन किन वर्गों में विभाजित किया जा सकता है, यानी कि जो संवेगात्मक विक्षिप्त बालक हैं, ठीक है, उनकी विशेषताओं को किन किन वर्गों में विभाजित किया जा सकता है। पहला ऑप्शन है आपका बुद्धि शैक्षिक निष्पत्ति, सेकंड ऑप्शन है आपका सामाजिक तथा संवेगात्मक विशेषताएं, थर्ड पॉइंट है आपका व्यवहारिक विशेषताएं और फोर्थ ऑप्शन है आपका उपर्युक्त सभी, ठीक है। तो देखिए जो आप लोगों से क्वेश्चन अभी अभी पूछा गया है कि बुद्धि सॉरी संवेगात्मक विक्षिप्त बालकों की विशेषताओं को किन किन वर्गों में बांटा जा सकता है, तो सबसे पहले तो आपका बुद्धि शैक्षिक निष्पत्ति में बांटा जा सकता है, सामाजिक तथा संवेगात्मक विशेषताएं में बांटा जा सकता है इनको, और व्यवहारिक विशेषताओं के अंतर्गत इनको विभाजित किया जा सकता है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ये तीनों ही आपके बिल्कुल करेक्ट है। जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपरोक्त सभी। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन तक चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। अब देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि संवेगात्मक विक्षिप्त बालकों का बुद्धि लब्धि कितना होता है। देखिए जितने भी आईक्यू लेवल आपसे पूछे गए हैं, ठीक है, और इन सभी आपको बुद्धि लब्धि वाले क्वेश्चंस को तैयार कर लेना है, ठीक है, क्योंकि देखिए कौन से क्वेश्चन आप लोगों के जब सेकंड सेमेस्टर में आप लोग थे तो कितने ज़्यादा आप लोगों के क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है, उसमें तो आप लोगों से ये सब क्वेश्चन पूछे गए थे किशोरावस्था का मानसिक एज कितना होता है, तो ये दुनिया भर का पूछा गया था, ठीक है। तो इस बार देखिए जो आपके सिलेबस में है ज़्यादातर क्वेश्चन इसी सबसे रिलेटेड हैं। तो संवेगात्मक विक्षिप्त बालकों का बुद्धि लब्धि कितना होता है, पहला ऑप्शन है लगभग नब्बे तक, सेकेंड ऑप्शन है आपका लगभग सत्तर तक, थर्ड ऑप्शन है लगभग एक सौ बीस और फोर्थ ऑप्शन है लगभग एक सौ तीस। तो देखिए जो संवेगात्मक विक्षिप्त बालकों का बुद्धि लब्धि होता है वो आपका लगभग नब्बे तक होता है, ठीक है, कितना होता है, लगभग नब्बे तक होता है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर आपका फर्स्ट जो है वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि संवेगात्मक विक्षिप्त वन मिनट, संवेगात्मक विक्षिप्त को कितने श्रेणियों में विभाजित किया जा सकता है, यानी कि जो समाज संवेगात्मक विक्षिप्त बालक होते हैं, ठीक है, उनको कितने कितने श्रेणियों में विभक्त किया जा सकता है या, या फिर कितने श्रेणियों में विभाजित किया जा सकता है। ओके, तो यहाँ पर पहला ऑप्शन है आपका दो, सेकंड ऑप्शन है आपका तीन, थर्ड ऑप्शन है चार और फोर्थ ऑप्शन है पाँच। तो यहाँ पर देखिए जो संवेगात्मक विक्षिप्त बालक होते हैं फ्रेंड्स, ठीक है, उनको तीन श्रेणियों में विभाजित किया जा सकता है। किन किन श्रेणियों में विभाजित किया जा सकता है इसको हम लोग अगले क्वेश्चंस में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो जो संवेगात्मक विक्षिप्त बालक होते हैं उनको तीन, तीन श्रेणियों में विभाजित किया जा सकता है। तो सेकेंड ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है।
क्वेश्चन है आपका कि संवेगात्मक विक्षिप्त बालकों की तीन मुख्य कौन कौन या फिर किन किन श्रेणियों में विभाजित किया जा सकता है, ठीक है। यानी कि संवेगात्मक विक्षिप्त जो बालक हैं इनकी जो तीन मुख्य श्रेणियां हैं वो किन किन श्रेणियों में उनको विभाजित किया जा सकता है। पहला ऑप्शन है व्यक्तित्व विक्षिप्त बालक, सेकंड ऑप्शन है व्यवहार विक्षिप्त या फिर व्यवहारात्मक बारीकी बालक, सेकंड ऑप्शन है आपका उत्पीड़ित बालक और फोर्थ ऑप्शन है उपर्युक्त सभी। तो देखिए जो आपसे अभी अभी क्वेश्चन पूछा गया है कि जो संवेगात्मक विक्षिप्त बालक है, ठीक है, जाहिर सी बात है इनको तीन श्रेणियों में विभक्त यानी कि विभाजित किया गया है, ठीक है। तो सबसे पहला आपका जो था व्यक्तित्व विक्षिप्त बालक, इसमें वो बालक आते हैं देखिए जो वास्तविक जगत से मनोवैज्ञानिक रूप से जुड़ नहीं पाते, ठीक है, उनका जो व्यक्तित्व होता है वो अस्त व्यस्त हो जाता है, ठीक है, यानी कि जो घटनाओं और परिस्थितियों के प्रति असंबद्ध और अज्ञान की स्थिति में होते हैं, वास्तविकता से देखिए इनका कोई संबंध स्थापित ये नहीं कर पाते, जो व्यक्तित्व विक्षिप्त बालक होते हैं, ठीक है। सेकेंड पॉइंट आपका इसमें आता है व्यवहार विक्षिप्त या फिर व्यवहार बारीकी बालक, ठीक है, यानी कि व्यवहार विक्षिप्त या फिर व्यवहार बालकी बालक। इसमें क्या होता है, इसमें तो देखिए आपके कई बालक आते हैं, ठीक है। एक तो आपका विद्यालय भयभीत बालक आ जाता है इसमें, जो व्यवहार विक्षिप्त या फिर व्यवहारात्मक बारीकी बालक आते हैं, असंगत बालक आते हैं, आदर्श बालक आते हैं और क्रियात्मक बालक आते हैं, ठीक है। इसके बारे में अभी हम लोग आपसे बाद में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तीसरा पॉइंट है आपका उत्पीड़ित बालक, ठीक है। तो उत्पीड़ित बालक के अंतर्गत कौन-कौन आते हैं, जैसे कि प्रहारित बालक, जैसे कि उनके माता-पिता जैसे कि उनको शारीरिक और मनोवैज्ञानिक रूप से उत्पीड़ित किया जा सकता है, ठीक है, यानी कि करते हैं। खंडित परिवार के बालक इसके अंतर्गत आते हैं और ये दोनों ही आते हैं, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर देखिए जो संवेगात्मक विक्षिप्त बालक है इनको तीन मुख्य श्रेणियों में विभाजित किया जाता है, आपका व्यक्तित्व विक्षिप्त बालक, व्यवहार विक्षिप्त या फिर व्यवहारात्मक बारीकी बालक और थर्ड आपका उत्पीड़ित बालक, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन बनेगा ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपरोक्त सभी। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। देखिए क्वेश्चन आपसे पूछ दिया कि व्यक्तित्व विक्षिप्त बालक के अंतर्गत कौन-कौन से बालक आते हैं, यानी कि जो व्यक्तित्व विक्षिप्त बालकों के अंतर्गत जो बालक आते हैं वो कौन-कौन से बालक आते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला आपका ऑप्शन दिया है अवसाद युक्त बालक, सेकंड ऑप्शन है आपका आत्मविमोहित बालक, थर्ड ऑप्शन है आपका मानसिक खंडित बालक, फोर्थ ऑप्शन है आपका आत्मघाती बालक और फिफ्थ ऑप्शन है आपका क्षुधा अभाव बालक और, और क्षुधा, क्षुधातिशय बालक और फिर सिक्स ऑप्शन है आपका उपर्युक्त सभी। तो देखिए जो व्यक्तित्व विक्षिप्त बालकों के अंतर्गत बालक आते हैं, ठीक है, तो सबसे पहले तो इसमें आपके अवसाद युक्त बालक आते हैं। अवसाद युक्त बालक कौन-कौन होते हैं, जैसे कि जिनकी जो जीवन की विभिन्न नकारात्मक परिस्थितियां होती हैं, ठीक है, उनको मन को अवसाद देती हैं, ठीक है, और ये एक सामान्य मानसिक अवस्था होती है। लेकिन देखिए इस अवस्था यानी कि जो यह अवसाद स्थायी मानसिक स्थिति होती है उसको वो ग्रहण तो कर लेते हैं बालक, ठीक है, उनको संवेगात्मक रूप से अस्थिर करती है जो अवसाद युक्त बालक होते हैं, ठीक है। इसमें देखिए आपको कई विशेषताएं देखने को मिलती है, जैसे कि बालक जो होता है वो आशाविहीन हो जाता है, यानी कि निराश हो जाता है, ठीक है, वो अपने को असहाय अनुभव करने लगता है जो अवसाद युक्त बालक होता है, ठीक है, और वो कई बातों को लेकर के चिंतित रहता है कि उसकी जो इच्छाएं हैं वो पूर्ण नहीं हो रही हैं, ठीक है, शक्तिहीनता अनुभव करता है वो, और कभी कभी देखिए कार्य करने की इच्छा उत्पन्न होती है, लेकिन वो जो इच्छा होती है वो शीघ्र ही अवसाद से घिर जाती है, उसका जो चेहरा होता है वो मुरझाया हुआ होता है, ठीक है। तो ये सब आपके अवसाद युक्त बालकों के अंतर्गत आते हैं। दूसरा इसमें ऑप्शन दिया है आपका आत्मविमोहित बालक। आत्मविमोहित बालक देखिए दिन में ही स्वप्न देखते हैं, ठीक है, अर्थहीन गतियाँ करते हैं और बिना उद्देश्य के ये ध्वनि निकालते रहते हैं, ठीक है। और अधिक गंभीर स्थिति होने पर ठीक से सुनते आ, सुनते और देखते भी नहीं है, जो आत्मविमोहित बालक होते हैं, ठीक है। इनको आर्टिस्टिक चाइल्ड बोला जाता है। तीसरा पॉइंट आपका है मानसिक खंडित बालक, ठीक है। देखिए जो मानसिक खंडित बालक होते हैं फ्रेंड्स, ये वो बालक होते हैं जिनमें कोई संवेगात्मक प्रतिक्रिया नहीं होती है, ठीक है। यदि संवेगात्मक प्रतिक्रिया करता है तो केवल अनुपयुक्त प्रतिक्रिया ही करता है, ठीक है, कोई उपयुक्त प्रतिक्रिया ये नहीं करते हैं, ठीक है। और ये अत्यधिक दिन में यानी कि सपनों में डूबे रहते हैं अपने, ठीक है। वास्तविक संसार के साथ, सॉरी, वास्तविक संसार के स्थान पर वह कल्पना लोक में ही विचलित रहते हैं, यानी कि वास्तविक संसार में तो रहते हैं, ठीक है, लेकिन इसके स्थान पर वो कल्पना लोक में ही ज़्यादा विचल यानी कि विचारता रहता है, यानी कि कल्पनाओं में ये बेहतर रहते हैं जो आपके मानसिक खंडित बालक होते हैं, ठीक है। और किसी न किसी प्रकार के भ्रम भ्रम से भ्रमित होते रहते हैं और कभी न कभी दो या फिर इससे अधिक प्रकार के भ्रमों का वो अनुभव करता रहता है, ठीक है। ये गूँगे के समान मौन रहते हैं, यानी कि जो मानसिक खंडित बालक होते हैं, जैसे कि गूँगे बच्चे रहते हैं, उसी प्रकार से ये मानसिक खंडित बालक होते हैं। चौथा पॉइंट आपसे दिया है आत्मघाती बालक। आत्मघाती बालक के अंतर्गत वो बालक आते हैं जिनकी अवसाद जो होती है वो चरम स्थिति यानी कि आत्मघात होती है। जब बालक अत्यधिक अवसाद युक्त हो जाता है या फिर वह किसी प्रकार के अन्य व्यक्तित्व के दोषों से पीड़ित होता है तो वो आत्मघात की इच्छा उसमें जो है वो प्रबल हो जाती है, ठीक है। इसमें देखिए कई विशेषताएँ पाई जाती हैं, जैसे कि महत्वहीनता का भावना हो जाता है, ठीक है, नकारात्मक स्व सम्मान होता है, माता पिता मित्रों तथा अन्य द्वारा तिरस्कृत होने की भावना उसके अंतर्गत आती है, ठीक है, और अपने कार्यों को अपने आप करना, ठीक है, दूसरों का तिरस्कार करते हैं ये लोग जो आत्मघाती बालक होते हैं। अगला पॉइंट है आपका क्षुधा अभाव बालक या फिर क्षुधातिशय बालक, ठीक है। इसमें क्या होता है कि देखिए जो क्षुधा अभाव बालक होते हैं इसमें यानी कि ये बालक जो होते हैं वो अत्यधिक पतला होता है, ठीक है, और यह रोग जो होता है वो प्रायः किशोरी लड़कियों और आपके नव यौवनों को होता है, यानी कि जो युवा होते हैं उनको ही होता है, ठीक है। और यद्यपि देखिए यह एक प्रकार का शारीरिक दोष होता है, ठीक है, और इसका संबंध अवसाद और आत्मघात से होता है, ठीक है। तो ये आपके आप जो व्यक्तित्व विक्षिप्त बालक होते हैं इसके अंतर्गत आपके पाँच बालक आते हैं, अवसाद युक्त बालक, आत्मविमोहित बालक, मानसिक खंडित बालक, आत्मघाती बालक, क्षुधा अभाव बालक या और क्षुधातिशय बालक, ठीक है। तो ये आपके पाँचों पॉइंट मोस्ट इंपॉर्टेंट है व्यक्तित्व विक्षिप्त बालकों के अंतर्गत, ठीक है। तो यहाँ पर सिक्स ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है, यानी कि उपरोक्त सभी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा है कि व्यवहार विक्षिप्त बालक के अंतर्गत कौन-कौन से बालक आते हैं। अब आपसे क्वेश्चन जो पूछा है व्यवहार विक्षिप्त बालकों के अंतर्गत कौन-कौन से बालक आते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो देखिए इसमें पहला पॉइंट है विद्यालय भयभीत बालक, सेकंड ऑप्शन है असंगत बालक, थर्ड ऑप्शन है आदर्श बालक, फोर्थ ऑप्शन है आपका क्रियात्मक बालक, फिफ्थ ऑप्शन है उपर्युक्त सभी। तो सबसे पहले देखिए जो भय, विद्यालय भयभीत बालक होते हैं, यानी कि देखिए जो विद्यालय भयभीत बालक होते ये यानी कि वे बालक होते हैं जिन्हें स्कूल जाने से डर लगता है, ठीक है, यानी कि निम्न स्व सम्मान इनका कारण होता है। ये निम्न स्व सम्मान बहुधा त्रुटिपूर्ण और वो ये स्व प्रत्यक्षीकरण के कारण होता है, ठीक है। यदि बालक देखिए समूह क्रियाकलापों से अलग कर दिया जाए तो वह कुंठाग्रस्त हो जाता है, ठीक है, और इसी के साथ वह स्कूल जाने से आनाकानी करता है। और ऐसे बालक जिनको भय रहता है उनमें निम्नलिखित प्रदर्शन यानी कि कई आपके प्रदर्शन दिए जाते हैं, जैसे कि आपका विद्यालय से वो भाग जाता है, ठीक है, और विद्यालय बिना किसी कारण के न जाना है यानी कि नहीं जाता है, कोई कारण नहीं रहेगा फिर भी वो विद्यालय नहीं जाता है। और जो विद्यालय होता है वो थोड़े समय रहने के उपरांत वो छुट्टी मांगने लगता है। तो ये सब जो विद्यालय से भयभीत बालक होते हैं वो यही सब। और इसमें क्या होता है कि यदि उसको विद्यालय नहीं जाता है तो वो अनेक बहाने बनाएगा, जैसे कि सिर दर्द का अनुभव करेगा कि हमारे सर में दर्द हो रहा है, ठीक है, पेट दर्द कर रहा है, उल्टी की शिकायत करना, माता पिता पर वो अत्यधिक निर्भर होता है और माता पिता का इसमें न होना भी काफ़ी परिस्थितियाँ उसके लिए हो सकती हैं, ठीक है। तो ये सभी आपके विद्यालय से भयभीत बालक के अंतर्गत आते हैं। दूसरा पॉइंट है आपका असंगत बालक। असंगत बालक यानी कि जो असंगत बालक होते हैं वह होता है ये जिसका अपने आवेगों पर कोई नियंत्रण नहीं होता है, जो बिना विचारे बिना परिणाम सोचे आवेग अनुसार कार्य करता है। जैसे कि कोई भी कक्षा में बैठा बालक, ठीक है, मैदान में होती लड़ाई देखे बिना यह सोच की जो कक्षा में अनुशासन है उसको बनाना है, वो भाग जाता है, ठीक है। अध्यापक का यहाँ पर कोई कार्य करने के लिए कहता है तो वो पूरी बात सुने बिना जो कार्य होता है वो आरंभ कर देता है, यानी कि असंगत बालक वो होता है यहाँ पर, ठीक है। अध्यापक कोई कार्य करने के लिए कहता है तो पूरी बात वो सुने बिना ही आरंभ कर देता है। जैसे कि सड़क पर आते जाते वाहनों पर यदि वाहनों की वो परवाह किए बिना ही वो भागता है, ठीक है, यानी कि वो देखता नहीं है कि गाड़ी मोटर आ रही है जा रही है, वो ऐसे ही भागने लगता है जो असंगत बालक होते हैं, ठीक है। और ऐसे बालक जो होते हैं चूँकि उनका परिणाम तो ध्यान में रखे बिना ही कार्य करते हैं, ठीक है, इसका जो कुपरिणाम के शिकार वो होते हैं वो आपके असंगत बालक हो जाते हैं। चौथा सॉरी तो तीसरा पॉइंट आपका आदर्श बालक। आदर्श बालक देखिए वे बालक होते हैं जो व्यवहार संबंधी कोई भी असामान्यता प्रदर्शित नहीं करता है, ठीक है, वह मौन बैठता है, ठीक है, वो तभी बोलता है जब आवश्यकता होती है, जो आपके आदर्श बाडल सॉरी बालक होते हैं यानी कि मॉडल चाइल्ड जो होते हैं। और ऐसे बालक जो होते हैं फ्रेंड्स वो शर्मीला और अच्छा कहकर संबोधित किया जाता है ऐसे बालकों को, ठीक है। तो ये आपके आदर्श बालक होते हैं व्यवहार विक्षिप्त बालकों के अंतर्गत। फोर्थ पॉइंट आपके होते हैं क्रियात्मक बालक। क्रियात्मक बालक में वे बालक देखिए आते हैं जो अपनी संवेगात्मक बाध्यता को गलत क्रियाएं करके प्रदर्शित करते हैं, यानी कि जो भी उनकी संवेगात्मक बाध्यता होती है वो गलत क्रियाएं करते हैं, यानी कि कोई भी गलत कार्य करके वो प्रदर्शित कर देते हैं कि वो संवेगात्मक विक्षिप्त बालक हैं, ठीक है। और यही बालक का क्रियात्मक बालक कहलाते हैं। ऐसे बालक देखिए यानी कि जो क्रियात्मक बालक होते हैं वो प्रत्येक व्यक्ति या फिर वस्तु के प्रति शत्रुपूर्ण व्यवहार का प्रदर्शन करते हैं, यानी कि उनको अपने दुश्मन के रूप में देखते हैं, शत्रुपूर्ण व्यवहार के रूप में देखते हैं, वे हमेशा तोड़ फोड़ में ही रुचि लेते हैं, ठीक है, जो क्रियात्मक बालक होते हैं, यानी कि जो आपके एक्टिव चाइल्ड होते हैं। तो यहाँ पर जो आत्म सॉरी व्यवहार विक्षिप्त बालक होते हैं, इसमें आपके विद्यालय भयभीत बालक, असंगत बालक, आदर्श बालक और क्रियात्मक बालक आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन होगा, ऑप्शन नंबर आपका फिफ्थ बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है आपका, उत्पीड़ित बालक के अंतर्गत कौन कौन से बालक आते हैं, यानी कि जो उत्पीड़ित बालक होते हैं उसके अंतर्गत कौन कौन से बालक आते हैं। पहला ऑप्शन है आपका प्रहारित बालक, सेकंड ऑप्शन है आपका खंडित परिवार के बालक, थर्ड ऑप्शन है आपका उपयोग उपर्युक्त दोनों और फोर्थ ऑप्शन है कोई नहीं। बिल्कुल सही बात है कि देखिए जो उत्पीड़ित बालक के अंतर्गत बालक आते हैं वो आपके प्रहारित बालक और खंडित परिवार के बालक, ये दोनों ही आते हैं। प्रहारित बालक कौन होते हैं, यानी कि देखिए जो एक प्रहारित बालक होता है ये वह होता है जो माता पिता द्वारा शारीरिक और मनोवैज्ञानिक रूप से पीड़ित किया जाता है, ठीक है। वह कुंठाग्रस्त और भावना ग्रंथि से पीड़ित माता पिता अपनी अयोग्यता के यानी कि अयोग्यता को बालक को मार पीट कर भुलाने का प्रयास करते हैं और परिवार में अनुशासन स्थापित करने के लिए कानूनन वो माता पिता के अधिकार हैं कि वे बच्चे को दंड दे, परंतु दंड एक देखिए अमानवीय सीमा होती है, ठीक है। और उस सीमा से अधिक मारना पीटना या फिर मनोवैज्ञानिक रूप से पीड़ा देना सर्वथा ये क्या होता है, अनुचित होता है। देखिए लेकिन जो आपके प्रहारित बालक होते हैं उसके माता पिता ऐसा ही करते हैं, ठीक है, जो प्रहारित बालक होते हैं। सेकंड पॉइंट आपके आते हैं खंडित परिवार के बालक। देखिए खंडित परिवार यानी कि जो ब्रोकन फैमिली चाइल्ड होते हैं, इसमें आपके भग्न परिवार होता है, ठीक है, यानी कि जो खंडित परिवार होता है उसको भग्न परिवार भी कहा जाता है। और जो भग्न परिवार होता है जहाँ पर माता पिता में किसी एक या फिर दोनों की मृत्यु हो गई हो, ठीक है, या फिर उसमें अलगाव हो गया है, जैसे कि डाइवोर्स वगैरह, तलाक वगैरह हो गया है, ठीक है, और माता पिता में से किसी एक या फिर दोनों का न होना बालक को सुरक्षित सॉरी सुरक्षा, उचित लालन पालन और स्नेह से वो वंचित रखता है। ऐसे बालक दुखी रहते हैं, ठीक है, और वे जिनके माता पिता अलग रहते यानी कि अलग हो गए हैं या फिर जिन्होंने तलाक ले लिया है और वो भी दुखी रहते हैं, ठीक है, तब वह अलगाव या फिर तलाक की प्रक्रिया चलती है। और ये जो बालक होते हैं, ठीक है, वो मानसिक तनाव में रहते हैं, यानी कि प्रत्याहार, चिंता, अवसाद और भय की भावनाएँ उनके अंतर्गत आ जाती है खंडित परिवार के जो बालक होते हैं। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर आपका उपर्युक्त दोनों ही हो जाएगा, यानी कि जो थर्ड ऑप्शन होगा वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। अगला क्वेश्चन है आपका कि संवेगात्मक विक्षिप्त बालकों की कौन कौन सी समस्याएँ हैं, यानी कि अब आपसे क्वेश्चन पूछा है कि जो संवेगात्मक विक्षिप्त बालक होते हैं उनकी कौन कौन सी समस्याएँ हैं। पहला ऑप्शन है आपका आचरण की समस्या, सेकंड ऑप्शन है आपका व्यक्तित्व की समस्या, थर्ड ऑप्शन है अपरिपक्वता की समस्या और फोर्थ ऑप्शन है उपर्युक्त सभी। तो देखिए जो आप लोगों के संवेगात्मक विक्षिप्त बालकों की समस्याएँ होती हैं, ये तीनों ही आपकी समस्याएँ होती हैं, यानी कि आचरण की समस्या, व्यक्तित्व की समस्या, अपरिपक्वता की समस्या। एक एक को हम लोग थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन के साथ समझेंगे कि आखिर यानी कि आचरण की समस्या क्या होती है। देखिए, जो आचरण की समस्या होती है, यानी कि इस समस्याओं का जो अध्ययन होता है वो व्यवहार और उसके जीवन के इतिहास से किया जाता है, जो आचरण की समस्या होती है, ठीक है। व्यवहार के अंतर्गत देखिए, एक ज्ञान यानी कि जो आज्ञा होती है उसको मानना, ठीक है, यानी कि आज्ञा को न मानना और झगड़ा करना, ठीक है, क्रोध करना, ऐसे कार्य जो होते हैं वो जिससे कि दूसरों का ध्यान आकर्षित हो, वो ऐसा व्यवहार करते हैं जो दूसरों को अच्छा नहीं लगता है, ठीक है। इनके जीवन का जो इतिहास होता है वो अत्यंत ही समस्याओं का बोध होता है इससे कि जो बालक है उसके जीवन में क्या-क्या कठिनाइयाँ तथा समस्याएँ आ रही हैं, ये आचरण की समस्या यानी कि आचरण की इनको समस्या रहती है। सेकेंड पॉइंट आपका व्यक्तित्व की समस्या। व्यक्तित्व की समस्या यानी कि जो पर्सनालिटी प्रॉब्लम्स होते हैं, यानी कि जो व्यक्तित्व की समस्या होते हैं उसके लक्षण भी देखिए व्यवहारिक यानी कि व्यवहारिक और उसके जीवन से संबंधित होता है, ठीक है। इसमें हीन भावना अधिक होती है, उत्सुकता अधिक होती है, ठीक है। समाज से ये पलायन करते हैं, पलायन का मतलब समाज से ये दूर भागते हैं, ठीक है, जो व्यक्तित्व समस्या वाले बालक होते हैं, ठीक है। और स्वभाव से ये शर्मीले लगते हैं, स्वभाव से तो ये शर्मीले लगेंगे लेकिन अंदर ही अंदर जो इनका व्यक्तित्व होता है वो काफ़ी अच्छा नहीं होता है, ठीक है। और ये बहुत कम मुस्कुराते हैं, ठीक है। उंगली या फिर नाखून काटते या फिर चबाते रहते हैं और ये डरपोक भी बहुत अधिक होते हैं और ये अपने व्यवहार के प्रति भी अधिक उत्सुकता सॉरी उत्सुकता इनको रहती है, किसको, व्यक्तित्व की जो समस्या वाले बालक होते हैं, ठीक है। थर्ड पॉइंट है आपका अपरिपक्वता की समस्या, यानी कि देखिए जो ये बालक होते हैं ये सबसे बड़ी समस्या होती है इनको, अपरिपक्वता की समस्या, ठीक है। देखिए इनके व्यवहार में परिपक्वता नहीं दिखाई दे, यानी कि नहीं दिखाई देती है और युवा अवस्था में भी ये बचने का कार्य करते हैं, ठीक है। इनकी जो इच्छाएँ होती हैं वो आवश्यकताओं की पूर्ति न होने पर अपने माता पिता से झगड़ते हैं, यानी कि जो परिपक्वता की समस्या होती है, ठीक है। इस प्रकार के जो बालक होते हैं यदि इनकी इच्छाएँ नहीं पूरी होती है तो वो अपने माता पिता से लड़ाई झगड़े करते हैं, घर की वस्तुओं को बाहर जाकर के बेच देते हैं, ठीक है। इसमें चोरी करने की आदत भी पड़ जाती है और इस व्यवहार से इनके माता पिता भी इन्हें अधिक पसंद नहीं करते हैं, ठीक है। और विद्यालय में भी इनका जो व्यवहार होता है वो शिक्षक के प्रति अपेक्षित नहीं होता है, ठीक है, यानी कि अच्छा नहीं होता है और इनके व्यवहार में स्थायित्व भी नहीं होता है, ठीक है। तो ये आपके अपरिपक्व समस्या वाले बालक होते हैं, यानी कि जो आपके संवेगात्मक विक्षिप्त बालकों की समस्याएँ होती हैं, ये तीन प्रकार की समस्याएँ मोस्ट इंपॉर्टेंट होती है, आचरण की समस्या, व्यक्तित्व की समस्या और अपरिपक्वता की समस्या। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन बनेगा ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपर्युक्त सभी, ओके। तो यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। वन मिनट।
अगला क्वेश्चन है आपका, संवेगात्मक रूप से बाधित को पहचानने की उत्तम विधि कौन सी है? यानी कि देखिए जब भी आप संवेगात्मक विक्षिप्त यानी कि सॉरी संवेगात्मक रूप से किसी भी किसी भी बाधित बालक को पहचानना है आपको तो उसके लिए सबसे उत्तम विधि कौन सी होती है? पहला ऑप्शन है आपका निरीक्षण विधि, सेकंड ऑप्शन है आपका समस्या समाधान विधि और थर्ड ऑप्शन है संश्लेषण विधि और फोर्थ ऑप्शन है विश्लेषण विधि। देखिए किसी भी संवेगात्मक रूप से बाधित बालकों को पहचानने की जो सबसे उत्तम विधि होती है तो वो, वो आपका निरीक्षण विधि होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका सॉरी फर्स्ट ऑप्शन होगा वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि संवेगात्मक विक्षिप्त बालकों के कारण बताइए, यानी कि जो संवेगात्मक विक्षिप्त बालकों के कारण हैं उस कारण को आप बताइए कि कौन-कौन से कारण हैं। पहला ऑप्शन है आपका जैव भौतिक कारण, सेकंड ऑप्शन है आपका सामाजिक कारण, थर्ड ऑप्शन है आपका व्यवहारात्मक एवं मनोवैज्ञानिक कारण और फोर्थ ऑप्शन है आपका उपर्युक्त सभी। तो यहाँ पर देखिए जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि संवेगात्मक विक्षिप्त बालकों के कारण बताइए, ठीक है। तो जो देखिए संवेगात्मक विक्षिप्त बालकों के कारण होते हैं वो आपका जैव भौतिक यानी कि बायोफिजिकल कारक होते हैं, ठीक है, सामाजिक कारक होते हैं और व्यवहारात्मक एवं मनोवैज्ञानिक कारक, ये तीनों ही कारण आपके संवेगात्मक विक्षिप्त बालकों के होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ जो है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपर्युक्त सभी। अगला क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन है संवेगात्मक रूप से विक्षिप्त बालकों के शिक्षा के लिए कौन-कौन सी व्यवस्था की जानी चाहिए। यानी कि यदि कोई बच्चा संवेगात्मक रूप से विक्षिप्त है, ठीक है, तो इस प्रकार के बालकों के लिए कौन-कौन सी शिक्षा की व्यवस्था की जानी चाहिए। पहला ऑप्शन है व्यक्तिगत अवधान, सेकंड ऑप्शन है आपका विशिष्ट तकनीकों का प्रयोग, थर्ड ऑप्शन है आपका विशिष्ट विद्यालय एवं कक्ष और फोर्थ ऑप्शन है आवश्यक समायोजन और फिफ्थ ऑप्शन है आपका उपर्युक्त सभी। तो देखिए जो संवेगात्मक रूप से विक्षिप्त बालक हैं, ठीक है, इनकी शिक्षा के लिए कौन कौन सी व्यवस्था की जानी चाहिए। तो सबसे पहले इनका जो व्यक्तिगत अवधान होता है, यानी कि जो पर्सनल अटेंशन होते हैं, जो बालक संवेगात्मक अस्थिरता और बाध्यता के प्रथम चरण में, में ही है, ठीक है, इनका उपचार अध्यापक व्यक्तिगत ध्यान देकर के कर सकता है। यानी कि व्यक्तिगत ध्यान देने से जो अध्यापक होता है वो न केवल बालक की, यानी कि बालक को अधिक गहराई से समझ सकता है, बल्कि उसकी सुरक्षा की भावना, भय की चिंता को भी दूर वो कर सकता है, ठीक है। देखिए जो व्यक्तिगत ध्यान होता है फ्रेंड्स, यानी कि जो व्यक्तिगत ध्यान देने के लिए जो अध्यापक होते हैं वो बालक की आवश्यकताओं और सीमाओं को भी ध्यान में उसको रखना चाहिए, ठीक है। उसे बालक की ओर ध्यान कक्षा कक्ष, खेल के मैदान और पारिवारिक स्थितियों में भी देना होगा और जो माता पिता हैं या फिर उसके अभिभावक हैं उनसे संबंध रखना भी इसके अंतर्गत ही आता है, जो कि व्यक्तिगत अवधान है, पर्सनल अटेंशन है, ठीक है। सेकेंड पॉइंट है आपका विशिष्ट तकनीकों का प्रयोग, यानी कि देखिए जो बालक गंभीर रूप से समस्याग्रस्त नहीं है, ठीक है, उन्हें सामान्य बालकों के साथ ही बैठाकर पढ़ाया जाना चाहिए, ठीक है। उनकी जो थोड़ी बहुत समस्या या फिर संवेगात्मक विकास के संबंध में है उसे दूर करने के लिए विशेष तकनीकों का प्रयोग आप समय समय पर करते रहना चाहिए आपको, ठीक है। जो विशेषज्ञ है उसकी सलाह से इन तकनीकों का प्रयोग करना चाहिए और साथ ही इन्हें निर्देशन की भी आवश्यकता होती है, सो आपको निर्देशन की सेवाओं की व्यवस्था भी की जानी चाहिए, यानी कि विशिष्ट तकनीकों के प्रयोग में, ठीक है। थर्ड पॉइंट है आपका विशिष्ट विद्यालय एवं कक्षा कक्ष, यानी कि देखिए कुछ जो संवेगात्मक रूप से जो अति गंभीर समस्या उत्पन्न करते हैं, जैसे कि आपके खंडित मानसिक बालक, ठीक है, स्वविमोहित बालक, इन सभी बालकों को सामान्य बालकों के साथ बैठाकर न तो पढ़ाया जा सकता और न ही कोई सुधार उनके अंतर्गत लाया जा सकता है, ठीक है। ऐसे बालकों को अन्य बालकों के लिए समस्या भी उत्पन्न करते हैं, सो इस प्रकार के बालकों के लिए विशिष्ट यानी कि विशिष्ट विद्यालयों की व्यवस्था करना क्या होता है, अनिवार्य हो जाता है, ठीक है। इसी के साथ जो आपके विशिष्ट कक्ष होते हैं, ठीक है, यानी कि देखिए जो जो बालक कुछ गंभीर रूप से संवेगात्मक विक्षिप्त बालकों का सॉरी विक्षिप्त का प्रदर्शन करते हैं, उनके लिए विशेष कक्षाओं का आयोजन किया जाना चाहिए और इन कक्षाओं को सामान्य कक्षाओं के साथ ही आयोजित किया जाता है। जैसे कि देखिए जो बालक होते हैं उसको किसी भी सर्वथा यानी कि अलग विद्यालय में न भेजकर सामान्य बालकों वाले विद्यालय में ही पढ़ाने की व्यवस्था की जानी चाहिए। देखिए जो विशिष्ट बालक होता है उनके लिए एक अलग से विद्यालय बनाई चाहिए बनाई जानी चाहिए, लेकिन जो विशेष कक्ष होता है तो इसमें जो संवेगात्मक विक्षिप्त बालक होते हैं उनको अलग से नहीं बल्कि जो सामान्य बालक होते हैं उन्हीं की क्लास में उनको बैठा करके उनको शिक्षा दिया जाना चाहिए, ठीक है। चौथा पॉइंट है आपका आवश्यक समायोजन, यानी कि देखिए जो संवेगात्मक रूप से विक्षिप्त बालक होती हैं, ठीक है, उनके यानी कि उनकी कई आवश्यकताएँ होती हैं और इस इन आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए समायोजन करना भी आवश्यक होता है। जैसे कि मनोचिकित्सक हेतु सप्ताह में कुछ दिन वो समय निश्चित करना, ठीक है, मनोचिकित्सा के लिए उनके, ठीक है, अध्याय को छोटे छोटे भागों में बांट करके आप पढ़ा सकते हैं, ठीक है, और बालक के अनुचित व्यवहार के लिए दंड आप नहीं देना है, आपको उनको समझाना है, ठीक है, दंड उनको नहीं देना है। अच्छे व्यवहार को कई बार सरलीकृत करना, यानी कि जो वो अच्छा व्यवहार कर रहे हैं उनको सरलीकृत करिए, ठीक है, उनके बारे में उनको बताइए, उनको प्रोत्साहन दीजिए, मोटिवेट उनको करिए, ठीक है, और बालक के लिए कोई भी अलग सफलता मानदंड प्रयुक्त करना, ठीक है, और जो भी आपके साधन हैं अध्यापक, मनोवैज्ञानिक और विशेषज्ञ, ठीक है, इनके निर्देशन के अनुसार अन्य सभी प्रकार के समायोजन करना चाहिए, ठीक है। तो जो संवेगात्मक विक्षिप्त बालकों की शिक्षा होती है कौन कौन सी व्यवस्था की जानी चाहिए, तो व्यक्तिगत अवधान, विशिष्ट तकनीकों का प्रयोग, विशिष्ट विद्यालय, ठीक है, विशेष कक्षा और आवश्यक समायोजन। तो यहाँ पर जो आपका लास्ट पॉइंट है वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपर्युक्त सभी। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। अगला, और देखिए हमारा ये तीन चैप्टर के क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं। चौथा क्वेश्चन जो है वो हम आप लोगों को व्यवहारात्मक बारीकी वाले बालक से कराएँगे क्वेश्चन, ठीक है, यानी कि the child with behaviour behavioural disorder, यानी कि जो इनका जो व्यवहारात्मक बारीकी, यानी कि जो व्यवहार से डिस्टर्ब होते हैं अपने, उनके बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन है आपका कि वर्तमान में मनोवैज्ञानिक एवं शिक्षा शास्त्री किस प्रकार के विशेष शालेय बालकों में रुचि दिखा रहे हैं, यानी कि जो वर्तमान समय जो मनोवैज्ञानिक है या फिर जो शिक्षा शास्त्री हैं, ठीक है, वो विशेष शालेय बालकों में रुचि दिखा रहे हैं। पहला ऑप्शन है जो बालक सामाजिक रूप से अशांत है, सेकेंड ऑप्शन है जो बालक बीमार हैं, थर्ड ऑप्शन है आपका उपर्युक्त दोनों, फोर्थ ऑप्शन है कोई नहीं। तो देखिए जो वर्तमान समय में जो मनोवैज्ञानिक या फिर शिक्षा शास्त्री हैं वो किस प्रकार के विशेष शालेय बालकों में रुचि दिखा रहे हैं, तो ये उन बालकों में रुचि दिखा रहे हैं जो बालक सामाजिक रूप से अशांत हैं और जो बालक बीमार हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका थर्ड बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपर्युक्त दोनों। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि कौन से बालक अपने अभिभावकों, मित्रों, सहयोगियों, सहपाठियों तथा अन्य सदस्यों के साथ संबंध स्थापित कर पाने में सक्षम नहीं हो पाते हैं। पहला ऑप्शन है आपका संवेगात्मक विक्षिप्त बालक, सेकंड ऑप्शन है आपका व्यवहारात्मक बारीकी बालक, थर्ड ऑप्शन है आपका मानसिक विमंदित बालक और फोर्थ ऑप्शन है स्वास्थ्य बाधित बालक। तो देखिए जो ऐसे कौन से बालक है जो अपने अभिभावकों, मित्रों, सहयोगियों, सहपाठियों तथा अन्य सदस्यों के साथ संबंध स्थापित करने में सक्षम नहीं होते हैं, वो आपके व्यवहार बारीकी बालक होते हैं, यानी कि उनका व्यवहार अच्छा नहीं होता है, जिसकी वजह से उनका किसी से भी संबंध अच्छा नहीं रहता है, चाहे वो उनके मित्र हो, चाहे वो उनके सहयोगी हो, सहपाठी हो या फिर कोई अन्य सदस्य हो। इनका होता क्या है कि इनका इतना गंदा व्यवहार होता है, जो व्यवहार बारीकी वाले बालक होते हैं, ठीक है। कुछ समय के लिए इन लोगों का जैसे कुछ अपने ही घर में देख लो तो अपने भाई बहन, माता पिता, ठीक है, अपने मित्र, सहयोगी, एनीवन, यानी कि किसी को भी आप ले लीजिए, कुछ समय के लिए इनका जो संबंध रहता है वो काफ़ी अच्छा होता है, लेकिन कुछ ही समय बाद इनका जो संबंध होता है वो काफ़ी ख़राब हो जाता है, क्योंकि इनका व्यवहार ही इतना गंदा होता है, ठीक है। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका सेकंड बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि व्यवहारात्मक बारीकी बालक का व्यवहार कैसा होता है। देखिए जो व्यवहारात्मक बारीकी बालक होते हैं उनका व्यवहार कैसा होता है। पहला ऑप्शन है आपका सकारात्मक, सेकंड ऑप्शन है आपका नकारात्मक, थर्ड ऑप्शन है दोनों और फोर्थ ऑप्शन है कोई नहीं। तो देखिए जो व्यवहारात्मक बारीकी बालक होते हैं, यानी कि जो बिहेवियरल डिसऑर्डर बालक होते हैं, ठीक है, उनका जो व्यवहार होता है, ठीक है, वो आपका नकारात्मक होता है। जाहिर सी बात है यदि इनका व्यवहार सकारात्मक होता तो इनका सबसे यानी कि जो संबंध होता वो अच्छा होता, लेकिन जो इनका व्यवहार है हमेशा इनके अंतर्गत क्या होता है कि निगेटिविटी रहती है, ठीक है, एक दूसरे को देख करके ये हमेशा निगेटिव चीज़ें सोचते हैं, जिसकी वजह से इनका व्यवहार खराब होता है, ठीक है, किसी से भी संबंध इनका अच्छा नहीं रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर सेकंड ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि नकारात्मक। अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है कि व्यवहारात्मक बारीकी बालक के लिए किन किन उपमाओं का प्रयोग किया जाता है, यानी कि जो व्यवहारात्मक बारीकी बालक है उनके लिए किन किन उपमाओं का प्रयोग किया जाता है। पहला ऑप्शन है व्यवहारात्मक या फिर विकलांग, सेकंड ऑप्शन है सामाजिक अथवा संवेगात्मक रूप से बाधित, थर्ड ऑप्शन है सामाजिक रूप से कुसमायोजित और फोर्थ ऑप्शन है मानसिक विकारी तथा मनोरोगी और फिफ्थ ऑप्शन है आपका उपर्युक्त सभी। देखिए इससे रिलेटेड जो बहुत क्वेश्चन है वो आप लोगों के लिए भी बहुत ही ज़्यादा यानी कि महत्वपूर्ण है, ठीक है। जिनका व्यवहार अच्छा नहीं है वो लोग अपना व्यवहार अच्छा कर लीजिए, ठीक है, और आप लोगों का व्यवहार अच्छा नहीं है तो सोचिए उससे क्या क्या हो सकता है। आप लोगों के अंतर्गत निगेटिविटी है, इसलिए आप लोगों के व्यवहार जो है वो अच्छे नहीं है, ठीक है। तो किसी भी संबंध को लेकर के हमेशा पॉजिटिव वे में सोचना चाहिए, थिंकिंग करना चाहिए, ठीक है। हमेशा पॉजिटिव रहना चाहिए किसी भी रिश्ते में, ठीक है। किसी को भी लेकर के निगेटिव चीज़ें नहीं लानी चाहिए अपने मन में। निगेटिव चीज़ें जैसे ही आप लोग लाते हैं, किसी से भी संबंध क्या होते हैं वो खराब हो जाते हैं, ठीक है। और अगला व्यक्ति जो होता है वो बात भी करना नहीं चाहता है ऐसे व्यक्तियों से, ठीक है। तो देखिए जो व्यवहार बारीकी बालक होते हैं, ठीक है, उनको अन्य किस किस नामों से जाना जाता है, उनको व्यवहारात्मक आप बोल सकते हैं या फिर उनको विकलांग बोल सकते हैं, ठीक है। सामाजिक या फिर संवेगात्मक रूप से बाधित बालक आप बोल सकते हैं उनको, या फिर सामाजिक रूप से कुसमायोजित हैं, ठीक है, सामाजिक रूप से वो समायोजित न होकर के बल्कि कुसमायोजित हैं, ठीक है, मानसिक विकारी या फिर मनोरोगी हैं, ठीक है। वो मेंटली एकदम अपने रोग में, यानी कि किसी से उनका संबंध अच्छा नहीं है तो जाहिर सी बात है कि उनके मन में क्या चल रहा है दिमाग में आप लोग समझ नहीं पाएंगे, ठीक है। तो उनको मनोरोगी भी कहा जा सकता है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका फिफ्थ बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपरोक्त सभी ऑप्शन में आपके देखिए एग्जाम में चार ही ऑप्शन आएंगे, ठीक है। बट हम आप लोगों को सारे के सारे पॉइंट्स क्लियर करा देते हैं ताकि आप लोगों को एग्जाम में कोई एक इसमें से ऑप्शन काट दे तो आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है। तो फिफ्थ ऑप्शन जो होगा वही आपका बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कैरेक्टरिस्टिक, सॉरी वन मिनट, देखिए क्वेश्चन है आपका characteristic of children behaviour disorder, ठीक है। पुस्तक यानी कि किसकी पुस्तक, यानी कि जो characteristic of children's behaviour disorder पुस्तक है वो किसकी है। पहला ऑप्शन है आपका रॉस की, सेकंड ऑप्शन है आपका कॉफमैन की, थर्ड ऑप्शन है वेवर की और फोर्थ ऑप्शन है आपके किर्क साहब की, यानी कि किर्क की, ठीक है। तो देखिए जो ये आपका पुस्तक है characteristic of children's behaviour disorder, ये आपके कॉफमैन की पुस्तक है, ठीक है, जिसमें आप लोगों को व्यक्ति से यानी कि जो व्यवहार बारीकी विद्या, सॉरी व्यवहार बारीकी जो विकारी बालक हैं, ठीक है, इनसे रिलेटेड जो कॉफमैन की पुस्तक है ये बहुत ही अच्छे से इसमें डिफाइन किया गया है, ठीक है। तो सेकंड ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। साथ ही साथ देखिए आप लोग केवल पढ़ाई करते हैं, शेयर नहीं करते, ठीक है। तो जो आप लोग का रूल है आप लोग फॉलो करिए, एक लोग दो लोगों को शेयर करिए और साथ ही साथ सेशन को लाइक कर दीजिए। बहुत ही अच्छे लेवल के क्वेश्चंस लेकर के आए हैं आप सभी लोगों के लिए, ठीक है। पीडीएफ भी जिन लोगों को चाहिए वो लोग जो नंबर हमने बताया है तिरसठ जीरो बासठ पचहत्तर छः सौ चौबीस, इस नंबर पर आप लोग संपर्क करिए, यानी कि मैसेज करिए, कॉल कोई नहीं करेगा और वहाँ से आप लोग पीडीएफ जो है वो ले सकते हैं। और अभी आप लोगों के लिए टाइम है फर्स्ट पेपर में, फर्स्ट पेपर यदि अच्छा गया तो आप लोग समझिए सारे पेपर आप लोगों के अच्छे जाएंगे, ठीक है। और इतनी तैयारी आप लोगों की कंप्लीटली करा दी गई है कि फर्स्ट पेपर में कोई भी आप लोग ऑप्शन गलत करके मत आइएगा। आप लोग चार बार, पाँच बार, छः बार, दस बार वीडियो को देखिए ले और पीडीएफ को देखिए, पढ़िए, ठीक है, और सारे क्वेश्चन करेक्ट करके आइए। एक भी आप लोगों की ये नहीं क्वेश्चन सॉरी कमेंट बॉक्स में कमेंट आना चाहिए कि मैं मेरा मिस्टेक हो गया है, मैं भूल गई, मैं थोड़ा सा मुझे समझ में नहीं आया क्वेश्चन, ऐसा बिल्कुल नहीं। इतनी अच्छे से आप लोग पढ़ लीजिए, तैयारी कर लीजिए कि एक भी क्वेश्चन आप लोगों के गलत नहीं होने चाहिए। नहीं आ रहा है क्वेश्चन वो बात अलग है, ठीक है, लेकिन आता हुआ क्वेश्चन आप लोगों से गलत नहीं होना चाहिए, इस बात की पूरी आप लोग ध्यान दीजिएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन को तरफ चलेंगे, देखते हैं क्या है क्वेश्चन।
क्वेश्चन है कि किसने कहा है कि व्यवहारात्मक बारीकी विद्यार्थी उम्र के अनुसार अनुचित व्यवहारों को लगातार बार बार प्रदर्शित करते हैं, जिसका परिणाम सामाजिक छंद, व्यक्तिक अप्रसन्नता एवं शालेय असफलता के रूप में प्रकट होता है। तो देखिए, ये जो स्टेटमेंट दिया गया है ये किसने कहा है? पहला ऑप्शन है आपका रॉस ने, सेकेंड ऑप्शन है आपका किर्क एवं गलाधेर ने, थर्ड ऑप्शन है आपका कॉफमैन ने और फोर्थ ऑप्शन है वेबर ने। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर आपका सेकंड हो जाएगा, किर्क एवं गलाधेर ने इस स्टेटमेंट को दिया हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पर सेकंड ऑप्शन जो होगा वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि व्यवहारात्मक विकारों का वर्गीकरण प्रणाली है, यानी कि जो व्यवहारात्मक विकारों का जो वर्गीकरण है, ठीक है, वो कौन-कौन सी प्रणाली है। पहला ऑप्शन है आपका डी एस एम सेकंड प्रणाली, थर्ड ऑप्शन है आपका एनक बेक वर्गीकरण प्रणाली, थर्ड ऑप्शन है आपका ग्वे वर्गीकरण प्रणाली और फोर्थ ऑप्शन है आपका गंभीरता के आधार पर, फिफ्थ ऑप्शन है आपका उपर्युक्त सभी। तो देखिए जो व्यवहारात्मक विकारी बालकों का वर्गीकरण किया गया है, इन चार प्रणालियां इनको दी गई हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका फिफ्थ जो है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपर्युक्त सभी। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि एकन वेग तथा अन्य विकारों के अधिक व्यापक एवं स्पष्ट रूप से किन पहलुओं को चिन्हित किया गया है। पहला ऑप्शन है आपका बाह्यीकरण, ठीक है, ये आपका यह रहेगा बाह्यीकरण। सेकंड ऑप्शन है आपका आंतरिकता, थर्ड ऑप्शन है आपका दोनों और फोर्थ ऑप्शन है कोई नहीं। तो देखिए जो एकन वेग तथा अन्य विकारों के अधिक व्यापक एवं स्पष्ट रूप से किन पहलुओं को चिन्हित किया गया है, तो आपके बाह्यीकरण और आंतरिकता, यानी कि बाह्यकरण और आंतरिकता, इन दोनों ही पहलुओं को चिन्हित किया गया है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा, थर्ड बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका ग्वे ग्वे एवं अन्य ने किस प्रकार के समूहों या श्रेणियों में श्रेणीबद्ध किया है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए जो पहला ऑप्शन है आचरण विकार, सेकंड ऑप्शन है आपका सामाजिक आक्रामकता, थर्ड पॉइंट है आपका अपरिपक्वता एवं ध्यान संबंधी समस्याएं, फोर्थ ऑप्शन है आपका चिकित्साग्रस्तता, सॉरी चिंताग्रस्तता, पीछे हटना, पलायनवादी, फिफ्थ ऑप्शन है आपका मनोरोगी व्यवहार और सिक्स ऑप्शन है आपका क्रियात्मक अतिरेक और फोर्थ ऑप्शन है आपका उपर्युक्त सभी। ठीक है, तो देखिए जो ग्वे एवं अन्य ने किस प्रकार के समूहों या फिर श्रेणियों में श्रेणीबद्ध किया है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर आपका जो सेवेंथ है, यानी कि उपर्युक्त सभी, यही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, और ये किसके बारे में बात किया जा रहा है? जो व्यवहारात्मक विकारों का वर्गीकरण है, ठीक है। इसमें आपका थर्ड पॉइंट था ग्वे, ठीक है, ग्वे का वर्गीकरण। तो इसमें आप लोगों से पूछा गया है कि जो आप लोगों का ग्वे एवं अन्य है, ठीक है, इन्होंने किस प्रकार के समूहों को या समूहों या फिर श्रेणियों में श्रेणीबद्ध किया है। तो इसमें आपका आचरण विकार आता है, ठीक है, सामाजिक आक्रामकता आता है, परिपक्वता एवं ध्यान संबंधी समस्याएं आती हैं, चिंताग्रस्तता, पीछे हटना, पलायनवादी आता है, मनोरोगी व्यवहार, क्रियात्मक अतिरेक आता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका सेवेंथ बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपरोक्त सभी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका, गंभीरता के आधार पर व्यवहारात्मक विकारों को वर्गीकृत किया जा सकता है, यानी कि गंभीरता के आधार पर जो व्यवहारात्मक विकार है उसको वर्गीकृत किया जा किया जा सकता है। पहला ऑप्शन है आपका सौम्य, सेकंड ऑप्शन है आपका मध्यम, थर्ड ऑप्शन है गंभीर या उग्र, फोर्थ ऑप्शन है आपका अत्यधिक गंभीर और फिफ्थ ऑप्शन है आपका उपर्युक्त सभी, ठीक है। तो देखिए जो व्यवहारात्मक विकार होते हैं, ठीक है, उनको कई प्रकार से वर्गीकृत किया जा सकता है, जो कि आपको बताया गया है सौम्य, मध्यम, गंभीर या उग्र, अत्यधिक गंभीर, ठीक है। तो यहाँ पर फिफ्थ ऑप्शन जो होगा वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपरोक्त सभी। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहता है। अब आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि गंभीर विकार को क्या कहा जाता है, यानी कि जो गंभीर विकार है आप उसको क्या कह सकते हैं। तो देखिए जो गंभीर विकार है उसको क्या कहा जा सकता है। पहला ऑप्शन है आपका साइकोटिक, सेकेंड ऑप्शन है आपका सीजोफ्रेनिक, थर्ड ऑप्शन है आपका ऑटिस्टिक और फोर्थ ऑप्शन है उपर्युक्त सभी। तो देखिए जो गंभीर विकार है उसको क्या कहा जाता है, तो इसी को साइकोटिक, सीजोफ्रेनिक, ऑटिस्टिक, ठीक है, ये तीनों ही नाम से इसको गंभीर, यानी कि ये तीनों ही गंभीर विकार को कहा जाता है। तो यहाँ पर आपका फोर्थ ऑप्शन जो होगा वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है कि व्यवहारात्मक विकारों को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक हैं, यानी कि जो व्यवहारात्मक विकार को प्रभावित करते हैं वो कौन-कौन से कारक हैं। पहला तो आपका जैविक एवं शारीरिक कारक होता है, सेकंड आपका मानसिक या फिर मनोवैज्ञानिक कारक होता है, थर्ड पॉइंट आपका वातावरणीय कारक होता है और फोर्थ पॉइंट इसमें से आपका उपर्युक्त सभी हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए जो व्यवहारात्मक विकारों को प्रभावित करने वाले कारक होते हैं, इसमें आपका जैविकीय या फिर शारीरिक कारक होता है। जैसे कि देखिए निश्चित ही आप लोगों के शरीर और आपका जो व्यवहार होता है उसका घनिष्ठ संबंध होता है, ठीक है। शरीर और आपके व्यवहार का एक घनिष्ठ संबंध होता है, इसलिए देखिए मानना यहाँ पर युक्ति संगत होता है कि कुछ प्रकार के जो जैविक कारक होते हैं वो आपके व्यवहारात्मक विकारों को उत्पन्न करके यानी कि करने के संभावित कारक हो सकते हैं। जैसे कि पूर्व आधिकारिक तौर पर यह नहीं कहा जा सकता है कि जो सौम्य एवं मध्यम स्तर के व्यवहारात्मक विकार होते हैं उनमें जैविक कार्यों की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। लेकिन देखिए जो गंभीर एवं अति गंभीर मामलों में जो आपके जैविक एवं अशांत कारक होते हैं उनकी उपस्थिति यहाँ पर पाई जाती है। तो ये सब आपके आ, क्या होते हैं व्यवहारात्मक विकारों को प्रभावित करने वाले पहला जो आपका कारक होता है जैविकी एवं शारीरिक। इसमें देखिए कुछ आपके जो संभावित शारीरिक कारक होते हैं, जैसे कि आपका आनुवंशिकता हो जाएगा, ठीक है, आनुवंशिकता हो जाएगा, कुपोषण होता है, मस्तिष्क चोट एवं आघात होता है और शिशु का अपरिपक्व जन्म भी व्यवहार को यानी कि व्यवहार विकार के कारक हो सकते हैं और शारीरिक जो उनकी विकृति होती है इसके कारण भी आपके हो सकते हैं, ठीक है। सेकंड पॉइंट आपका मानसिक या फिर मनोवैज्ञानिक कारक होता है। मानसिक या फिर मनोवैज्ञानिक कारक में क्या होता है, जैसे कि जो कुंठाएं होती हैं वो बच्चों की उन्नति एवं उपलब्धियों के रास्ते में कई बाधाएं खड़ी करती हैं, ठीक है, जिससे कि उनके अंतर्गत आक्रामकता, द्वेष भाव, विध्वंसकारी प्रवृत्ति विकसित हो जाती है, ठीक है। उनके अंतर्गत जैसे जो प्रेरकों का अभिभाव यानी कि कोई मोटिवेट उनको करने वाला नहीं रहता है, ठीक है। आत्मविश्वास यानी कि जो उनके अंतर्गत जो एक कॉन्फिडेंस होता है उसकी कमी होती है, ठीक है। तो ये सभी आपके मनोवैज्ञानिक कारक होते हैं। थर्ड आपका होता है वातावरणीय कारक। वातावरणीय कारक यानी कि जो आपके परिवार का वातावरण है, ठीक है, यानी कि जो बालक अभिभावक संबंध है, ठीक है, और अभिभावकीय जो अनुशासन है, पारिवारिक विघटन, अभिभावकीय दुर्व्यवहार, ये सभी आपके वातावरणीय कारकों के अंतर्गत आते हैं। पारिवारिक कारक, सामाजिक सांस्कृतिक कारक, ठीक है, शालेय वातावरण, ये सभी आपके वातावरणीय कारक के अंतर्गत आते हैं जो कि आपके व्यवहार विकारों को प्रभावित करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपरोक्त सभी। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है व्यवहारात्मक विकारों को प्रभावित करने वाले शारीरिक कारक है। अभी अभी हमने आपको इसके बारे में बताया था कि व्यवहारात्मक विकार के जो शारीरिक कारक होते हैं उसमें आपके आनुवंशिकता, कुपोषण, मस्तिष्क चोट एवं आघात और उपर्युक्त सभी। तो यहाँ पर देखिए व्यवहारात्मक विकारों को प्रभावित करने वाले जो शारीरिक कारक होते हैं वो आपके आनुवंशिकता, कुपोषण, मस्तिष्क चोट एवं आघात, ये तीनों ही होते हैं। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, अगला क्वेश्चन आपका कि व्यवहारात्मक विकारों को प्रभावित करने वाले मानसिक कारक हैं, ठीक है, यानी कि जो व्यवहारात्मक विकास को प्रभावित करने वाले मानसिक कारक हैं वो कौन-कौन से हैं। पहला ऑप्शन है आपका कुंठा, सेकंड ऑप्शन है प्रेरकों का अभाव, थर्ड ऑप्शन है आपका आत्मविश्वास का अभाव और फोर्थ ऑप्शन है उपर्युक्त सभी। तो बिल्कुल सही बात है, इन तीनों का अभाव व्यवहारात्मक विकारों को प्रभावित करती है, ये तीनों ही आपके मानसिक कारक हैं व्यवहारात्मक विकार को प्रभावित करने वाले, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका व्यवहारात्मक विकारों को प्रभावित करने वाले वातावरणीय कारक है, यानी कि जो व्यवहारात्मक विकार को प्रभावित करने वाला वातावरणीय कारक है वो कौन कौन से है। पहला ऑप्शन है आपका पारिवारिक वातावरण, सेकंड ऑप्शन है आपका सामाजिक एवं सांस्कृतिक वातावरण, थर्ड पॉइंट है आपका शालेय वातावरण और फोर्थ ऑप्शन है उपर्युक्त सभी। तो देखिए जो व्यवहारात्मक विकारों को प्रभावित करने वाले वातावरणीय कारक होते हैं वो आपका सबसे पहला पारिवारिक वातावरण होता है, सेकेंड आपका सामाजिक एवं सांस्कृतिक वातावरण और आपका शालेय यानी कि जो आपके स्कूल वातावरण होता है, स्कूल का इन्वायरमेंट, ये तीनों ही आपके व्यवहारात्मक विकारों को प्रभावित करने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट इन्वायरमेंटल फैक्ट्स होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ ही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, तो चलिए आज की क्लास में हमने अपनी सिक्सटी वन क्वेश्चन जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट महामैराथन क्लास में कंप्लीट किया है। तो आज की क्लास में हमारा बस इतना ही रहेगा। कल आप लोगों को एक इंपॉर्टेंट क्लास दे देंगे जितने भी डाउट वाले क्वेश्चन है, ठीक है, उसके बारे में, और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमें यदि मिल सकते हैं, मिल क्या मैं आप लोगों को करा दूंगी, ठीक है। और जो लोग पीडीएफ लेना चाहते हैं वो लोग यहाँ पर ले सकते हैं। नंबर है आपका व्हाट्सएप नंबर, जिस पे आप लोग संपर्क कर लीजिएगा, ठीक है, और वहीं से आप लोगों को पीडीएफ प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। ये आप लोगों का देखिए व्हाट्सएप नंबर है जिस पे आप लोगों को कॉल नहीं केवल मैसेजेस करना है। जिन लोगों को पीडीएफ अभी भी लेना है वो लोग ले सकते हैं, काफ़ी टाइम है। और आप सभी लोग ये मत देखिए कि यानी कि पीडीएफ लेना इतना आसान नहीं है या फिर हम लोगों को परचेस करना पड़ रहा है, पेमेंट करना पड़ रहा है। आप लोगों को ये देखना है कि हमारा जो रिजल्ट है वो अच्छा आना चाहिए, ठीक है। हम सभी चाहते हैं कि आप सभी लोग गोल्ड मेडलिस्ट बन जाए, अपने कॉलेज में टॉप करें, ठीक है, अपने माता पिता का खुद का नाम रोशन करें, समाज में जाएँ तो आप खुद के नाम से जाना जाए, न कि आपको आपके माता पिता के नाम से जाना जाए, ठीक है। तो थोड़ा सा आप लोग कोशिश किया करिए, ठीक है। तो चलिए, जो लोग अभी तक चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किए हैं वे लोग कर लीजिए। चैनल है आपका Learn with Alpana, और अपने सभी दोस्तों को आप सभी लोग अपने व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टा और टेलीग्राम के जरिए शेयर करिए ताकि सभी लोगों को हेल्प मिल सके। और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो का जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले आप सभी लोगों को पहुँच सके। तो चलिए आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं अपने अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।